Hello CMA inter students, how are you all. मेरा नाम है रमनदीप सिंह, स्वागत है आपका मेरे चैनल AFLM के अंदर। एंड गाइस, आज की वीडियो के अंदर हम PGBP का PART 2 स्टार्ट करने जा रहे हैं। और जैसे तुम लोगों ने PART 1 को बहुत प्यार दिया, तो आज हम PART 2 स्टार्ट करेंगे। और आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे how to compute PGBP income. How to compute PGBP income. ये आप लोगों को एमसीक्यू में भी हेल्प करेगा और फुल फ्लेज क्वेश्चन समझ के कंसेप्ट भी क्लियर होगा, है ना। तो जैसे जिन लोगों ने PART 1 नहीं देखा तो पहले आप PART 1 देख लो, मैं उसी का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देन इस PART 2 को देखना। और अगर आप लोगों को PART 1 और PART 2 दोनों के नोट्स चाहिए तो मैंने पहले वाली वीडियो में बताया था, इस वाली वीडियो में बता रहा हूँ। आप लोग मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। मेरा को पहले आपने लिख के भेजना व्हाट्सएप पे हाई, देन आपके बाद आपका नेम XYZ, देन आपका लेवल, लेवल में आप क्या लिखोगे CMA INTER, देन उसके बाद आपका पर्पस, पर्पस में आप क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, आपको चाहिए PGBP के कंप्यूटेशन वाले नोट्स। देख लो बड़े ध्यान से सुनना। अगर तुम लोगों को नॉर्मल PART 1 के नोट्स चाहिए तो मैं ऐसे लिख देना, छोड़ो। अगर जिन लोगों के पास PART 1 के नोट्स हैं तो तुम लिख देना PGBP PART 2 नोट्स, ऐसे लिख देना मेरे को PGBP PART 2 नोट्स। जिनके पास PART 1 के हैं तो खाली PART 2 के ले लेना मेरे से, और जिनके पास दोनों ही नहीं है तो आप मेरे को ऐसे लिख के दे देना PGBP PART 1 एंड 2 नोट्स, दोनों पार्ट्स के नोट्स चाहिए तो मैं दे दूंगा, ठीक। तो ये चीज की मेरी जिम्मेवारी है। आप दो पार्ट देख लो, PART 1 आपने देख लिया होगा, PART 2 आपके कंसेप्ट भी क्लियर होंगे, आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा, ठीक। और इसके बाद मैं कैपिटल गेन की रिवीजन भी लेके आऊंगा, कैपिटल गेन की रिवीजन भी अपने चैनल पे लेके आएंगे। चलो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, टाइम बर्बाद नहीं करते, चलो ठीक है। एंड हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना, ठीक है। चलो थैंक्स अ लॉट गाइज। ये मेरा नंबर है, मैं नंबर देना भूल गया आप लोगों को। ये मेरा नंबर है 880 व्हाट्सएप नंबर 2233513। आप मेरे इस नंबर पे मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हो, 8802233513। आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। ये PGBP वाले, तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, ये मैसेज बनाकर आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। चलो करते हैं स्टार्ट PGBP का सेकंड पार्ट की रिवीजन।
हेलो एवरीवन, आज की जो क्लास है वो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं PGBP के क्वेश्चंस। जिन बच्चों ने PGBP की रिवीजन वीडियो देख ली है उन लोगों के लिए मैं लेके आया हूं PGBP के क्वेश्चंस को कैसे प्रैक्टिस करना है। तो जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं ये वीडियो को, प्लीज आप लोग PGBP की एक बार रिवीजन जरूर देख लेना, क्योंकि उसके बाद ही आप लोग ये क्वेश्चंस कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो PGBP के क्वेश्चंस को आज हम करके प्रैक्टिस करके देखेंगे कि क्या इसमें दिक्कत आती है। मैंने आपको पहले भी बताया था, देखो PGBP यानी profits and gains of business और प्रोफेशन, ये एक ऐसा चैप्टर है जिसका अकाउंट्स के साथ लिंक है, और जिनको अकाउंट्स अच्छी लगती है उनको तो कतई PGBP बुरा लग ही नहीं सकता। तो PGBP जो है ना, profits and gains of business and profession, इसके अंदर हम लोग अभी तक थ्योरी रिवाइज कर चुके हैं। तो बहुत सारे बच्चों ने मेरे साथ साथ किया होगा, जिन बच्चों ने नहीं किया तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर देखें मेरा वो लिंक और चेक करें कि PGBP को कैसे क्या क्या सेक्शंस हम लोग पढ़ चुके हैं। आज की जो ये वीडियो है वो CA, CS या CMA स्टूडेंट सारे बच्चे देख सकते हैं। PGBP के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने में, PGBP के क्वेश्चंस को कंप्लीट करने में अगर कोई दिक्कत आती है, कोई डर लगता है, तो प्लीज आप लोग देख सकते हो, समझ सकते हो कि कैसे हमें क्वेश्चंस को कंप्लीट करना चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं सारे ऑब्वियसली क्वेश्चंस नहीं करा सकता हूं, और मैंने क्या किया, कुछ क्वेश्चंस अपनी बुक में से कुछ पांच क्वेश्चंस मैंने उठाए, पिक किए, और उन पांच क्वेश्चंस को मैं समझता हूं मैंने उनको लेवल वाइज बांट दिया, लेवल वाइज। यानी अगर आप लोग बिल्कुल बेस लेवल से समझना चाहते हो कि सर पहले बता दो कि करना कैसे होता है, तो मैं वो बेस लेवल से स्टार्ट कर रहा हूं बच्चों। सो मैंने क्या किया, इसके पांच ले, तीन लेवल बनाए हैं बच्चों। लेवल वन जो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन होगा, लेवल टू जो नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन होगा, थोड़ा सा लेवल टफ हो जाएगा, लेवल थ्री जिसका थोड़ा सा नोट्स एडजस्टमेंट्स ज्यादा हो जाएंगी, तो मैं ये कहूंगा कि वो level three is the highest level जिस लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो मैं ये वाला जो लेवल है मैं इसको कहता हूं लेवल थ्री। ठीक है बच्चों, तो बेसिकली तीन लेवल जो मैंने डिवाइड किया। फिर मैंने एक प्रोफेशन का क्वेश्चन भी डाला जो मैं आपको आज कराऊंगा, प्रोफेशन का क्वेश्चन जो लेवल थ्री में ही मैं कवर अप करता हूं। और फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो एक मिसलेनियस क्वेश्चन है जिसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं। PGBP का सिर्फ क्वेश्चन नहीं आता, कभी भी एग्जाम में आता है तो सब कुछ मिक्स होके आता है, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आओ जरा देखें कैसे कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पांच क्वेश्चंस के टाइप्स। आओ जरा देखते हैं बच्चों, बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं लेवल वन PGBP का।
देखो तो आप लोगों के पास, जिसके पास ये मेरी बुक है, प्लीज वो बुक से क्वेश्चन निकाल सकते हैं, उनको पता होगा क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है। और जिनके पास ये बुक नहीं है, प्लीज आप लोग, आ, आप लोग इसकी फोटो खींच सकते हो, फोटो साइमल्टेनियसली आप लोग इसकी ले सकते हो और क्लिक लेने के बाद आप ये क्वेश्चन अपनी रेफरेंस के लिए फ्यूचर में रख सकते हो, या फिर आप लोग मुझे व्हाट्सएप कीजिए प्लीज, आपको ये डॉक्यूमेंट मिल जाएगा, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, सब चीजें अवेलेबल है। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट कर रहे हैं PGBP का एक क्वेश्चन लेवल 1। हाँ जी, Ashwini Kumar has prepared the following P and L account for the year ended 31st March 2020. You are required to ascertain GTI for the year ended 31st on that date. चलो थोड़ा सा मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं, यहां पर मैं आपको एक बात समझाऊंगा। पहले तो देखो, सबसे पहले जब भी आपको एक PGBP की इनकम निकालनी है, आपको समझना है, अगर क्वेश्चन बोलता है टोटल इनकम निकालो, कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, या क्वेश्चन बोलता है नेट इनकम निकालो, या क्वेश्चन बोलता है टैक्सेबल इनकम निकालो, तीनों का एक ही मतलब है बेटा, तीनों का एक ही मतलब है। मैंने बोला total income, net income, taxable income. अब इसका सबसे पहले फॉर्मेट देख लो, सबसे पहले फॉर्मेट देख लो, क्योंकि अगर फॉर्मेट नहीं पता तो आपको कोई फायदा नहीं है आगे कराने का। सबसे पहले आपको क्या करना है, इनकम्स निकालनी है, हेड वाइज सॉल्व करनी है। जो आप लोग चैप्टर करते हो ना कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, अगर आप लोग जानते हो सीए और सीएमए स्टूडेंट्स, सीए और सीएमए स्टूडेंट्स, आप लोगों को एक पूरा एक टोटल इनकम का क्वेश्चन आता है एग्जाम में। तो वो जो टोटल इनकम होता है उसके अंदर सैलरी, कुछ वो बंदा जॉब भी कर रहा है, वो बंदा किराए पर भी दे रहा है प्रॉपर्टी, तो हाउस प्रॉपर्टी इनकम भी क्लब करके हम उसकी डिडक्शंस भी कुछ क्वेश्चन में दी होती है, एग्जेम्पशन दी होती है, सब चीजें अप्लाई करनी होती है जो भी आप लोगों ने कवर अप किया है ना। सबसे पहले तो आपको हेड वाइज इनकम को सॉल्व करना है। Income under the head salary, इसी तरीके से income under the head house property, इसी तरीके से income under the head PGBP जो हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चों, इसके बाद income under the head capital gains, और इसके बाद income under the head other sources. बच्चों आप सब जानते हैं कि हमारी कितने हेड्स ऑफ इनकम्स हैं, 5 हेड्स ऑफ इनकम होती हैं। इनको अगर मैं सम अप कर दूं तो मैं इसको बोलता हूं ग्रॉस टोटल इनकम। क्या बोलता हूं? Gross total income.
इस ग्रॉस टोटल इनकम को आने के बाद, कैलकुलेट करने के बाद, जिसको हम सम ऑफ ऑल हेड्स कहते हैं, सारे हेड्स को टोटल कर देते हैं, उसके बाद हमें गवर्नमेंट की तरफ से क्या मिलती हैं, डिडक्शंस मिलती हैं अंडर सेक्शन 80C to 80U। बच्चों ये डिडक्शंस मैं क्लेम कर लेता हूं और ये डिडक्शंस माइनस करने के बाद, अच्छा इसको बोला जाता है बच्चों जीटीआई। डिडक्शन माइनस करने के बाद जो इनकम आती है इसको हम लोग टीआई यानी टोटल इनकम भी बोल सकते हैं, नेट इनकम भी बोल सकते हैं और टैक्सेबल इनकम भी बोल सकते हैं। अब आप लोग सब जानते हैं सैलरी की भी अपनी एक डिडक्शन है, डिडक्शन है सैलरी की अपनी डिडक्शन सेक्शन नंबर 16 में, अगर आपको याद हो, वो आपको सैलरी की इनकम फाइंड आउट करने से पहले वहीं पर कैलकुलेट करना है, यानी सैलरी के हेड के वक्त। ऐसे ही हाउस प्रॉपर्टी के लिए है सेक्शन नंबर 24, है ना, 24A और 24B। ऐसे PGBP में तो डिडक्शन ही डिडक्शन है, उसमें तो हम लोग डिडक्शन ही पढ़ते हैं ना, सेक्शन 30 से लेके 38 डिडक्शंस के ही होते हैं। इसके बाद कैपिटल गेन, कैपिटल गेन में हम लोग सेक्शन नंबर 54 पढ़ते हैं बच्चों, और अदर सोर्सेज में पढ़ते हैं सेक्शन नंबर 57। तो बेटा ये जो हम लोग डिडक्शंस पढ़ते हैं, ये डिडक्शंस, ये हेड वाइज डिडक्शंस हैं। ये हेड वाइज डिडक्शंस माइनस करने के बाद हम लोग इनकम को हेड वाइज कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके बाद जीटीआई आता है और उसके बाद डिडक्शंस निकालते हैं टोटल में से, जिसको हम सेक्शन 80C to 80U बोलते हैं, या फिर बोलते हैं chapter 6A of the income tax act. Income tax act का चैप्टर 6A बोलते हैं। बेटा ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, चैप्टर 6A बोलते हैं। अब अगर मैं इस PGBP के नोट की बात करूं, क्वेश्चन बोल रहा है जीटीआई निकालो तो क्वेश्चन कह रहा है ये निकालो, क्वेश्चन कह रहा है टोटल इनकम निकालो तो क्वेश्चन कह रहा है ये निकालो टोटल इनकम। अब अगर PGBP इनकम के लिए बोल रहा है क्वेश्चन कैलकुलेट करो sir profits and gains of business and profession, तो ऐसे केस में हम लोगों ने कैसे वो PGBP इनकम निकालनी है, उसके लिए सर क्या फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मेट होता है, तो वो भी मैं बता चुका हूं पहले। Computation of income under the head profits and gains of business and profession, और इसका फॉर्मेट जो मैंने आपको बताया था वो क्या बताया था, सबसे पहले तो आप लोग क्या कैलकुलेट करोगे, नेट प्रॉफिट जो आपको दिया होगा as per P and L account, net profit as per P and L account. ये जो नेट प्रॉफिट होगा बेटा, जो पी एंड एल अकाउंट जो बच्चों अकाउंटिंग के हिसाब से बनाया गया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को फॉलो करके बनाया गया, जो कंपनीज एक्ट को फॉलो करते हुए बनाया गया, वो नेट प्रॉफिट में आप अब एडजस्टमेंट्स करने वाले हो as per income tax act. Expenses debited but not allowed as deduction. ऐसे एक्सपेंसेस जिनको डेबिट तो कर दिया but they are not allowed as deduction, हम उनको एड बैक कर देंगे बेटा। मतलब समझते हो ना कि मैंने कोई खर्चा पीएनएल अकाउंट में डेबिट कर दिया अकाउंट्स के हिसाब से, बट इनकम टैक्स वालों के हिसाब से वो एड बैक हो जाना चाहिए क्योंकि वो अलाउ नहीं होना चाहिए, हम एड बैक कर देंगे। ऐसे एक्सपेंसेस जिनको डेबिट करना चाहिए, लॉजिक समझो, क्योंकि अगर ये बातें नहीं समझ में आई वो क्वेश्चन समझ में नहीं आएँगे कैसे सॉल्व होते हैं। प्लीज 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 अब इसको अच्छे से ऐसे समझो ताकि आप हर तरह का क्वेश्चन एग्जाम में कर सको। कोई भी क्वेश्चन करने में कोई भाई बहुत बहुत अलग चीज नहीं आती। सेक्शंस की नॉलेज चाहिए और साइमल्टेनियसली ये सेक्शन नंबर 29 की है जो हम लोगों ने डिस्कस किया था ना फॉर्मेट, ये आपको पता होना चाहिए। ये, ये बेसिकली ये कैलकुलेशन पता होनी चाहिए कि हमें इनकम को कैसे, किसमें क्या क्या चीज ऐड करनी है और क्या चीज माइनस करनी है। तो एक्सपेंसेस टू बी डेबिटेड, मैंने बताया कि ऐसा कोई खर्चा जो नोट्स में दिया हुआ है और उसको अभी तक आपने डेबिट नहीं किया यानी माइनस नहीं किया, हम इसमें से माइनस कर देंगे अगर as per income tax act उसको माइनस होना चाहिए था। Incomes credited but not taxable, अगर आपको ऐसे लगता है कोई ऐसी इनकम्स है जिनको आपने क्रेडिट कर दिया but they are not taxable, वो टैक्सेबल नहीं होनी चाहिए थी, तो आप उसको क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे। और ऐसी इनकम्स जो क्रेडिट होनी चाहिए, इनकम्स टू बी क्रेडिटेड, वो इनकम हम लोग क्या कर देंगे, ऐड, जो आपके हिसाब से वो PGBP की इनकम होनी चाहिए थी तो आप लोग ऐड कर दोगे। Is that clear बच्चों? तो मैं इस तरीके से अपनी इनकम फाइंड आउट करूँगा PGBP की इनकम। ठीक है बच्चों। अच्छा, इसके अंदर दो और बातों का ध्यान रखना है आपको। एक होता है बच्चों ओवर वैल्यूएशन या फिर अंडर वैल्यूएशन ऑफ ओपनिंग स्टॉक, और एक होता है ओवर वैल्यूएशन या under valuation of closing stock. समझ रहे हो बच्चों? Over valuation, under valuation of opening stock या फिर over valuation, under valuation of closing stock. अगर ये दो बातें इंफॉर्मेशन अगर क्वेश्चन में दिया हो, मतलब ऐसा कि क्वेश्चन में ये लिख दिया गया कि एज पर अकाउंट्स उन्होंने स्टॉक की कैलकुलेशन में ओपनिंग स्टॉक जो है वो ज्यादा ले लिया है। अगर ज्यादा ले लिया है तो हम उसको ठीक करेंगे, ओपनिंग स्टॉक को कम करेंगे। करेंगे नहीं करेंगे? अगर आप ओपनिंग स्टॉक को कम करोगे ओपनिंग स्टॉक किस साइड पे आता है ट्रेडिंग अकाउंट में? डेबिट साइड पे। यानी आप खर्चों को कम करोगे तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा, कोई डाउट? प्रॉफिट बढ़ जाएगा। ओपनिंग स्टॉक को अगर मैं ओवर वैल्यू कर देता हूं तो खर्चे बढ़ जाएंगे। ऐसा क्लियर? ओवर वैल्यू मतलब ओपनिंग स्टॉक डेबिट साइड पे आता है, खर्चे बढ़ जाएंगे अगर मैं ऐसा करूंगा तो प्रॉफिट कम हो जाएगा। ठीक है, अब एक्चुअल में हमें इसको रेक्टिफाई करना है। ओवर वैल्यूड है, ओवर वैल्यूड है तो मुझे क्या करना है, उसको ओवर वैल्यूएशन से उसको ठीक करना है। तो अगर वो ओपनिंग स्टॉक बढ़ा हुआ है तो मुझे उसको कम करना है। ओपनिंग स्टॉक को कम करूंगा तो प्रॉफिट, प्रॉफिट बढ़ जाएगा, है ना। ओपनिंग स्टॉक मतलब डेबिट साइड पे ओपनिंग स्टॉक आता है। अगर मैं ओपनिंग स्टॉक को कम कर दूंगा यानी खर्चों को कम कर दूंगा तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा। इस केस में प्रॉफिट बढ़ जाएगा। और अगर मैं अंडर वैल्यूएशन की बात करूं, क्लोजिंग ओपनिंग स्टॉक की अंडर वैल्यूएशन यानी ओपनिंग स्टॉक कम वैल्यू पर रिकॉर्ड किया गया है, तो ऐसे केस में अब उसको अगर मैं बढ़ाऊंगा तो उसके बढ़ाने की वजह से एक्सपेंसेस बढ़ जाएंगे और इसके एक्सपेंसेस के बढ़ाने की वजह से प्रॉफिट कम हो जाएगा। समझ में आता है? तो कहां चेंज करना है आपको समझ में आ रहा है? तो ये बातें आपको याद रखनी है। जब भी आपको over valuation of opening stock होगा तो आपको PGBP इनकम निकालने के लिए वो चीज ऐड करनी है, वो आपको यहां करनी है। PGBP इनकम निकालने से पहले तो ऐड करनी है। समझ में आया ऐड क्यों करनी है? ओपनिंग स्टॉक कहां पे आता है? ट्रेडिंग की डेबिट साइड पर। अगर ओवर वैल्यूड है, वो ज्यादा है तो हमें उसको कम करना है। अगर हम उसको कम करेंगे तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा, तो मुझे प्रॉफिट बढ़ाना है। अंडर वैल्यूएशन करेंगे सिमिलरली ऑफ ओपनिंग स्टॉक तो मुझे प्रॉफिट क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूं तो over valuation of closing stock, अगर क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड है, ज्यादा वैल्यू पर है, ठीक है, और बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कहता है कि नहीं इसकी वैल्यू इतनी नहीं होनी चाहिए, कम होनी चाहिए, तो क्लोजिंग स्टॉक को रीवैल्यू किया और पता चला ओवर वैल्यूड है, तो उसको कम करते हैं अगर, तो प्रॉफिट कम करना पड़ेगा। क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक इनकम साइड पे आती है ना, plus under valuation of closing stock. बेटा देखो, मैं आपको अकाउंट्स के तरीके से बिल्कुल भी नहीं बता रहा हूं। ओवर वैल्यूएशन अंडर वैल्यूएशन के और बहुत सारे रीजंस होते हैं, हम वो वाले रीजंस नहीं समझ में आए क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है इस टॉपिक को पढ़ने के लिए। तो हम लोग जो है सिर्फ कॉन्सेप्ट को देख रहे हैं कि अगर ओवर वैल्यूड हो तो उसको प्रॉफिटेबिलिटी में कैसे चेंज करें, ठीक है। सिर्फ अकाउंट्स के हिसाब से नहीं, हम लोग टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं कि किसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं जल्दी से जल्दी। तो बस आपको बस देखना है प्रॉफिट बढ़ेगा या घटेगा, दैट्स इट। तो ये सब चीजों को देखते हुए, ये सब चीजों को समझते हुए हम लोगों को आगे अप्लाई करना है इसको अपने क्वेश्चंस के अंदर। आओ बच्चों कुछ क्वेश्चंस देखते हैं फिर। अब ये है level one question. I hope आप लोगों ने इसकी फोटो खींच ली होगी। मैं इसका सॉल्यूशन यहीं पे करने जा रहा हूं। देखो क्वेश्चन में आपको डेबिट साइड पे और क्रेडिट साइड पे आपको कुछ खर्चे और कुछ इनकम दे रखी है, आपको फाइंड आउट करनी है टोटल इनकम जीटीआई। तो मैं सबसे पहले हेडिंग स्टार्ट करूंगा ग्रॉस टोटल इनकम से बच्चों, स्टार्ट करूंगा gross total income. So computation, मैं सॉल्यूशन लिख देता हूं इधर। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, मुझे पता है बहुत सारे बच्चों ने तो कहा होगा यार ये वाला तो हो ही जाएगा, बट स्टिल जो पहली बार कर रहे हैं उनके लिए बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। Computation of gross total income of mister Ashwani for the assessment year 2020-21। अब मैं ये फॉर्मेट आपके सामने बना रहा हूं। एक तरफ मैंने लिख दिया पर्टिकुलर्स और एक तरफ मैंने लिख दिया अमाउंट, ठीक है। और इसके अंदर मैं स्टार्ट करूंगा, सबसे पहले किससे स्टार्ट करूंगा, देखो जीटीआई निकालना है बच्चों। अगर मुझे जीटीआई निकालना है तो मुझे PGBP अलग से सॉल्व करना होगा। ये प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Income under the head profits and gains of business और प्रोफेशन, यानी PGBP। तो ये जो इनकम है आप इसको अलग से सॉल्व करेंगे PGBP। अब PGBP को आप इसको इनर कॉलम में सॉल्व करो, क्योंकि क्वेश्चन तो जीटीआई मांग रहा है। अगर PGBP सॉल्व कर रहे होते ना तो मैं इसको आउटर कॉलम में लेके जाता। मेरे को जीटीआई निकालना है, इसलिए मैं इसको यहीं पे सॉल्व कर दूंगा, या फिर आप इसका बिल्कुल वर्किंग नोट भी बना सकते हो, आप यहीं पे सॉल्व कर दो। Net profit as per P and L account, net profit as per P and L account अगर आप देखो तो आपको कितना दिया हुआ है नेट प्रॉफिट, 34,100। तो प्लीज 34,100 आपको नेट प्रॉफिट दिया है। मैं ऐड कर दूंगा जो एक्सपेंसेस डेबिट कर दिए हैं but they are not allowed. अब एक्सपेंसेस जो डेबिट कर दिए but they are not allowed, हम एक एक करके बच्चों सारे एक्सपेंस को देखेंगे और टिक मारते जाएंगे जो जो होते जाएंगे। फॉर एग्जांपल लिखा है सैलरी, सैलरी, सैलरी देखो आप as per income tax department सोचो, क्या सैलरी की डिडक्शन अलाउ नहीं होनी चाहिए?
होनी चाहिए। सर कहीं लिखा हुआ है ये चीज, कहीं ना लिखा हो तो कहां अलाउ हो जाता है बच्चों? याद करो सेक्शन नंबर 37(1 विच इज जनरल डिडक्शन। जब कोई भी खर्चा कहीं भी सेक्शन में कवर नहीं है तो वो कहां कवर हो जाता है? सेक्शन 37(1 में। सैलरी की डिडक्शन मिल जाएगी, रेंट की डिडक्शन मिल जाएगी, लॉस बाय थेफ्ट। अब देखो लॉस बाय थेफ्ट जो होता है, चोरी की भी डिडक्शन बिल्कुल मिल जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सिर्फ इसके लिए एक एविडेंस चाहिए होता है, एविडेंस सबूत चाहिए होता है। तो सबूत क्या होता है? एफआईआर। हम ये मान के चलते हैं कि एफआईआर आपने कंप्लेंट पुलिस में कर दी होगी, एफआईआर की रिपोर्ट आ गई होगी, एफआईआर की रिपोर्ट आ गई तो आपको इसके बेसिस की भी डिडक्शन मिल जाएगी। डिस्काउंट, बिजनेसेस में डिस्काउंट तो दिए ही जाते हैं बच्चों, इसमें तो एक कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो डिस्काउंट अलाउ किए जा सकते हैं, हर चीज का एविडेंस होना। चैरिटी ना, चैरिटी की डिडक्शन बेटा पहली बात इस सेक्शन में PGBP में नहीं मिल सकती। आप बिजनेस कर रहे हो, आप चैरिटी दे रहे हो, अच्छी बात है, but that will be allowed under section 80G कि किसको डोनेट किया, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन को डोनेट किया, हम वो बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं चैरिटी। अगर सिर्फ चैरिटी कह रहा है तो इसकी डिडक्शन जरूर मिलेगी, बट 80G में देखेंगे कि मिलेगी या नहीं मिलेगी, उनकी कंडीशंस को देखेंगे। PGBP में तो नहीं मिलेगी बच्चों, क्योंकि ये बिजनेस तो नहीं है। सिंपली आप ये सोचो कि क्या वो आपका बिजनेस है, नहीं है, तो मैं यहां पर चैरिटी को एड बैक कर देता हूं बेटा पांच सौ रुपए। इसके अलावा next is banking cash transaction tax, छह हजार रुपए का banking cash transaction tax allow होना चाहिए बच्चों, बिल्कुल होना चाहिए। अगर आपको याद आ रहा हो सेक्शन नंबर 36 तो हम लोगों ने पढ़ा था banking cash transaction tax, commodities transaction tax, securities transaction tax, इनकी डिडक्शन मिल जाती है। ये हो गया, ये हो गया। रिजर्व फॉर बैड डेट्स, बच्चों याद करो provisions, reserves for bad debts, इनकी डिडक्शन नहीं मिलती है। गवर्नमेंट कहता है हमें एक्चुअल में अगर कोई बैड डेट है तो क्लेम कर लो, अच्छा उसका भी सबूत चाहिए, बट अगर रिजर्व बनाया गया है, प्रोविजन बनाया गया है, सर मतलब ही नहीं बनता, reserve for bad debt allow नहीं होगा। हम क्या कर देंगे इसको add back, reserve for bad debts. Amount check करेंगे कितना अमाउंट है रिजर्व फॉर बैड डेट्स का, दस हजार रुपए, तो टेन थाउजेंड मैं एड बैक कर देता हूं। नेक्स्ट गिफ्ट एंड प्रेजेंट्स। अब गिफ्ट एंड प्रेजेंट्स देखो बहुत आ, जरूरी बात यह है कि गिफ्ट एंड प्रेजेंट्स किसको दिए जाते हैं, ठीक है। गिफ्ट्स एंड प्रेजेंट्स कंपनी में भी हो सकते हैं, कंपनी के पर्सपेक्टिव से भी हो सकते हैं। क्वेश्चन में कुछ ना लिखा हो तो हमें एक एजम्पशन ही लेनी पड़ेगी कि gifts and presents personal nature के हैं। क्या एज्यूम करोगे? Gifts and presents are of personal nature. Gifts and presents पर्सनल नेचर। हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं। बेटा क्या करना है, अभी तो ये छोटा क्वेश्चन है तो इसलिए मैं यहाँ पर वैसे क्या करना चाहिए, जहाँ पे भी आप प्लस माइनस करते हो ना, और जहाँ पर भी आपको एक सेक्शन अलग से लिखवाया गया है उनके लिए आपको नोट्स जरूर बनाने चाहिए। एग्जामिनर जरूर देखता है कि आप लोगों ने नोट्स के बेसिस पर क्या लिखा है। ये नोट्स का मतलब क्या है? नोट्स का मतलब है you are showing the reasons. Plus minus करना, वो कह रहा है तुक्का भी तो मार सकते हो, रीजन दो भाई, क्यों प्लस किया क्यों माइनस किया। सो गिफ्ट्स एंड प्रेजेंट्स पांच सौ रुपए एड बैक कर दिया क्योंकि वो पर्सनल नेचर का। लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, इसकी डिडक्शन सेक्शन एटी सी में मिलती है, यस या नो, है ना? क्या PGBP में मिलेगी बच्चों? नहीं मिलेगी, हम PGBP कैलकुलेट कर रहे हैं, हम डिडक्शन इसमें नहीं ले सकते, तो इसलिए not allowed under PGBP। कितने रुपए का अमाउंट है? अच्छा, गिफ्ट्स एंड प्रेजेंट्स मेरे ख्याल से एक हजार रुपए का था, और डिडक्शन एटी सी लाइफ इंश्योरेंस, अच्छा गिफ्ट एंड प्रेजेंट है पांच सौ रुपए का और लाइफ इंश्योरेंस में हजार, ये है पांच सौ रुपए का, तो मैं इसको ठीक कर देता हूं यहां पर, ये है फाइव हंड्रेड रुपीज। ओके बच्चों, सो मैंने ये काम कर दिया है। आगे देखते हैं इंटरेस्ट ऑन लोन बारह हजार। ना नॉर्मली बिजनेस के अंदर क्या लोन नहीं होता होगा? बिल्कुल होता होगा। सर उसके ऊपर इंटरेस्ट नहीं होता होगा? बिल्कुल होता होगा। सर मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए डिडक्शन? बिल्कुल मिलनी चाहिए। सर कहां पे लिखा है? सेक्शन बताओ बताओ, सेक्शन थर्टी सिक्स में लिखा है। बिल्कुल सही बात, इंटरेस्ट ऑन लोन की डिडक्शन मिल जानी चाहिए। नेक्स्ट, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अरे भाई अपना पैसा तू लगा रहा है, अपने पैसे पे तू इंटरेस्ट क्लेम करेगा, बाहर से उठा ले उस पर इंटरेस्ट अगर लग रहा है तो बात और है, बट अगर मालिक का ही कैपिटल का इंटरेस्ट, सर उसी के तो हम इनकम कैलकुलेट कर रहे हैं, तो interest on capital is not allowed बच्चों, not allowed. Interest on capital allow नहीं होगा, मैं एड बैक कर दूंगा। समझ में आ रहा है लॉजिक? अच्छा, तो मैंने ये वाला पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया। रिपेयर्स टू हाउस, भाई घर की रिपेयरिंग कर रहा है, हाँ अनटिल अनलेस ये क्वेश्चन में ये लिखा जाए कि घर में ही बिजनेस कर रहा है, ऐसा कहीं लिखा नहीं हुआ, तो हम लोग मान लेंगे कि घर, घर जहां पे वो रह रहा है। अब रिपेयर्स टू हाउस की बात अगर हम करें तो रिपेयर्स टू हाउस भाई यहां पे क्यों मिलेगी डिडक्शन, ये तो हाउस प्रॉपर्टी का टॉपिक है, तो इसलिए यहां से हमें क्या कर देना चाहिए, एड बैक। भाई ने गलती कर दी है, इसको एड बैक कर देना चाहिए, रिपेयर्स टू हाउस। कितना अमाउंट है बच्चे रिपेयर्स टू हाउस का? Five hundred rupees. Next income tax बच्चों, section, section forty sub section A clause two हम लोगों ने पढ़ा था, इनकम टैक्स वेल्थ टैक्स, इसकी डिडक्शन नहीं मिलती, तो इनकम टैक्स वेल्थ टैक्स की डिडक्शन नहीं मिलती भाई, इनकम टैक्स ही तो निकाल रहे हैं, तो इसीलिए इनकम टैक्स को डिसअलाउ कर देंगे दो हजार रुपए।
Not allowed as per section, as per section 40 clause A, 40 subsection A clause 2, ये वाला सेक्शन। रिपेयर्स टू हाउस क्योंकि ये पर्सनल है इसलिए not allowed. Life insurance personal है, एटीसी में मिलेगी। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी पर्सनल है, नहीं मिलेगी। Is that clear बच्चों? तो ये है expenses debited but not allowed. अब चेक करते हैं बच्चों कि कोई ऐसी क्रेडिट साइड पे तो नहीं है कोई इनकम जो हटानी चाहिए। रेंट फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, अरे भाई हाउस प्रॉपर्टी का किराया यहां क्या कर रहा है, ये तो हाउस प्रॉपर्टी के हेड में जाएगा ना, तो इसीलिए रेंट फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी को क्या करेंगे, incomes credited but not taxable. यहां पे रेंट फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी हम क्या कर देंगे, minus. Rent from house property कितना है बच्चों, 36,000। लो जी, ये मेरी PGBP इनकम रेडी हो गई है। प्लीज कैलकुलेट करेंगे सब लोग, मैं भी करता हूं, आप लोग भी करो। 15,600 बच्चों मेरी इनकम आई है ये 15,600, ये इनकम है PGBP की। कौन सी इनकम है ये? PGBP की 15,600। समझ में आ गया बच्चों? अब जो है हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग अब निकालने वाले हैं हाउस प्रॉपर्टी की इनकम, क्योंकि इसके अंदर दूसरा हेड भी है। और दूसरी बात, क्वेश्चन में लिखा भी हुआ है हमें जीटीआई निकालना है, तो income under the head house property. I hope आप लोगों ने हाउस प्रॉपर्टी चैप्टर को तो कंप्लीट कर ही लिया होगा, कोई बहुत मुश्किल चैप्टर नहीं है वो, तो इसलिए हाउस प्रॉपर्टी चैप्टर की जो इनकम है उसमें आपको जो ये रेंट दिया हुआ है 36,000 का, इसको हम बोलेंगे ग्रॉस एनुअल वैल्यू। क्या बोलेंगे? ग्रॉस एनुअल वैल्यू, क्योंकि और कोई इंफॉर्मेशन तो दी नहीं हुई, म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट, तो इसी को ग्रॉस एनुअल वैल्यू मानना पड़ेगा 36,000 रुपए। और माइनस म्युनिसिपल टैक्सेस होते हैं जो कि नहीं दिए हुए क्वेश्चन में, तो यही 36,000 रुपए मेरा एनुअल वैल्यू बन जाएगा बच्चों। और एनुअल वैल्यू के बाद अगर आपको याद आ रहा हो क्या होता है, standard deduction under section 24A, 24A, 30% की स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाती है बच्चों, 10,800 रुपए की मिल जाएगी। और मेरी हाउस प्रॉपर्टी इनकम आ जाएगी ये 25,000।
two hundred. House property income आ गई है 25,200। ये आ गई मेरी हाउस प्रॉपर्टी इनकम। मैं टोटल कर दूंगा, मेरी आ जाएगी ग्रॉस टोटल इनकम जो क्वेश्चन मांग रहा है, और ग्रॉस टोटल इनकम हो जाएगी 40,800। समझ में आ रहा बच्चों? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था, कोई मुश्किल नहीं था। नोट कहां कहां देना चाहिए, ये जो मैंने यहां पे ब्रैकेट्स में लिख लिया क्योंकि ये छोटा क्वेश्चन है इसलिए मैंने यहां पे नोट नहीं लिखा, बट आपको वहां पर ये पता लगाना है छोटा है बड़ा है, सही नहीं है। आप लोग क्या करो, नोट जरूर डालो। तो इसका एक नोट डाल देना चाहिए पर्सनल नेचर वाला। पर्सनल नेचर वाले जितने भी खर्चे हैं उसको एक ही नोट में डाल दो, जैसे gifts and presents, interest on capital, repairs to house, these are of personal nature, so therefore it is not allowed as deduction. Income tax की बात कर सकते हो कि सेक्शन 48 क्लॉज 2 में मना करता मना करते हैं, डिसअलाउ होता है, ये डिडक्शन नहीं मिलती। रिजर्व फॉर बैड डेट्स और इनकी डिडक्शन नहीं मिलती। चैरिटी के बारे में ये लिख सकते हो कि उसको एटीजी में मिलती। रेंट फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के बारे में आप ऑब्वियसली ये लिख सकते हो कि हाउस प्रॉपर्टी का income is not a PGBP income. समझ में आया बच्चों? तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 1। मैं लेवल 1 के बाद अब मैं लेवल 2 पे जा रहा हूं, प्लीज नेक्स्ट लेवल पे आ जाएं। और अगर आप लोगों ने नहीं नोट किया प्लीज फोटो खींच लें इसकी, मेरे ख्याल से नोट कर लेना चाहिए था। लेवल 2 पे आ रहा हूं मैं अब। The following is the P and L account of Mister Raj for the year ended. अब मैं लेवल 2 इसको क्यों बोलता हूं, क्योंकि एक वो क्वेश्चन होता है जिसमें नोट्स, एडजस्टमेंट्स वगैरह सब आ जाती है। नाउ इसके अंदर क्या है, आपको टैक्सेबल इनकम निकालना है from business for that year mister Raj की, और उसके बारे में आपको क्वेश्चन में कुछ पी एंड एल अकाउंट दे दिया गया है, आपको कुछ इंफॉर्मेशन भी दी है, उस इंफॉर्मेशन को यूज करके आप लोगों को करना है। तो प्लीज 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 फोटो खींच लेंगे ताकि मैं स्टार्ट कर सकूं। क्वेश्चन नंबर 2। नाउ अच्छा, इस क्वेश्चन में आप लोग चेक करेंगे प्लीज, क्या आपको टैक्सेबल इनकम निकालनी है या बिजनेस की इनकम निकालनी है। अब क्वेश्चन में लिखा गया compute his taxable income from business, मतलब सिर्फ बिजनेस की ही मांग रहा है वो। तो भाई आपको टैक्सेबल इनकम निकालनी है बट ओनली फॉर बिजनेस। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं solution, computation of income from business of Mister Raj. किस ईयर के लिए लिख रहे हैं? फॉर द असेसमेंट ईयर। अब प्रीवियस ईयर दिया हुआ ना बच्चों, 1920 ईयर दिया है। असेसमेंट ईयर कौन सा हुआ? 2020-21।
हाँ जी, तो सबसे पहले नेट प्रॉफिट से स्टार्ट करना है, आपको पता है क्योंकि PGBP इनकम निकालनी है तो टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है। सीधा नेट प्रॉफिट को, net profit as per P and L account, as per P and L account आप सीधा इसको आउटर कॉलम में लिख सकते हो। कितना दिया हुआ है? 26,000 रुपीज। इसके बाद आपको एड बैक करना है एक्सपेंसेस जो डेबिट कर दिए गए हैं but they are not allowed, expenses debited but not allowed. अब ऐसे एक्सपेंसेस जो डेबिट कर दिए but they are not allowed, check करते हैं बच्चों। अब देखो आपको फिर से वैसे ही जैसे हम लोगों ने एक एक करके उसमें से उठाया था वैसे ही यहाँ पे उठाना है। ओपनिंग स्टॉक, क्वेश्चन में कहीं ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक के बारे में ये लिखा है कि ओवर वैल्यू हो गया या अंडर वैल्यू हो गया, कहीं नहीं लिखा। नीचे नोट में चेक कर लो, नहीं लिखा तो टेंशन नहीं लेनी, इसको आगे जाने दो। परचेजेस, परचेजेस पे नोट देख लो। जब भी कोई नोट्स वाला क्वेश्चन होगा आप लोगों ने एक एक करके टॉपिक वाइज टॉपिक वाइज बढ़ना है और फिर उससे रिलेटेड नोट्स देखने हैं, और फिर नोट्स जब हो जाए तो नोट्स पे टिक कर देना है कि भैया नोट्स भी हो गए। परचेजेस, परचेजेस में कोई ऐसी चीज दी हुई है? नहीं दी हुई, आगे बढ़ो, परचेजेस ठीक है। वेजेस 20,000, क्या वेजेस पे ऐसा कुछ दिया हुआ है? बच्चों वेजेस में ये लिखा हुआ है कि Raj bought a car during the year for 20,000, he charged 15% depreciation on the value of car, the car sold during the year for 17,000, the use of car was 3/4 for the business and 1/4 for the personal. इसका मतलब है कार जो है वो 3/4 पर्सनल। अच्छा आगे लिखा है, सॉरी आगे लिखा है वेजेस के बारे में, wages include 2500 on account of Raj driver. अच्छा सॉरी, कार के लिए तो कोई इसमें लेना देना नहीं था, वेजेस से लेना देना था। वेजेस दी हुई हैं twenty five on, on 2500 on account of Raj driver. और अच्छा बट राज ड्राइवर जो है वो तो कार ही चलाता होगा, और कार जो है वो 3/4 बिजनेस के लिए और 1/4 पर्सनल है, है ना, तो पर्सनल वाली डिडक्शन नहीं मिलनी चाहिए ना, आप तो पूरी ले चुके हो, तो हम लोग 1/4 डिसअलाउ कर देंगे बच्चों। वेजेस ऑफ राज ड्राइवर 2500 का 1/4 विच इज 625।
आगे बढ़ते हैं बच्चों। वेजेस के बाद आता है रेंट। रेंट दिया हुआ है छह हजार रुपए। छह हजार का जो रेंट दिया हुआ है इसके बारे में आधा रेंट बिजनेस में और आधा जो है वो रेजिडेंस के लिए, तो ठीक है सर, तो छह हजार की डिडक्शन नहीं मिलनी चाहिए, तो छह हजार रुपए भी हाफ हाफ हो जाना चाहिए। बच्चों आपको याद होगा सेक्शन नंबर थर्टी, सेक्शन नंबर थर्टी वन, जिसमें हम लोग ये पढ़ते थे कि कोई भी ऐसा खर्चा जो खर्चा पर्सनल, जो ऑफिशियल नेचर का है, सिर्फ उसी की डिडक्शन मिलेगी। फिर एक सेक्शन होता था सेक्शन थर्टी एट, जिसमें हम लोग ये बात पढ़ते थे कि हम लोग पर्सनल नेचर वाला जो खर्चा होगा सिर्फ उस खर्चे को डिडक्शन नहीं देंगे, बिजनेस वाला जो खर्चा होगा उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। तो हम लोगों ने यहां पर यही करना है। रेंट बिल्डिंग का दिया और बिल्डिंग में आधा आप घर पे घर के लिए यूज कर रहे हो, आधा बिजनेस के लिए, बिजनेस वाले पार्ट का खर्चे की डिडक्शन मिल जानी चाहिए। तो बताओ बिल्डिंग छह हजार रुपए का रेंट था, तो छह हजार रुपए का हाफ यानी तीन हजार रुपए डिसअलाउ कर दूंगा क्योंकि ये पर्सनल नेचर का है। तो प्लीज आप लोग क्या करेंगे, इन सब के ऊपर नोट्स डालेंगे, ठीक है। इसमें लिखेंगे कि वेजेस ऑफ राज ड्राइवर, जो मैं यहां लिख रहा हूं आप लोग उसको नोट में लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट, वेजेस के बाद रेंट के बाद रिपेयर्स ऑफ कार। कार की रिपेयर्स थ्री थाउजेंड रुपीज की कार की रिपेयर्स हैं, कार रिपेयर्स थ्री थाउजेंड रुपीज की हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट कार क्योंकि वन फोर्थ पर्सनल के लिए था, थ्री फोर्थ बिजनेस के लिए था, तो कार की रिपेयरिंग का भी वन फोर्थ डिसअलाउ हो जाएगा, है कि नहीं? थ्री थाउजेंड का one fourth which is seven fifty rupees. इसके बाद अब हमें क्या करना चाहिए, अब हमें कार की रिपेयर के बाद नेक्स्ट पॉइंट पे चलना चाहिए और जो जो पॉइंट्स हैं वो आगे। वेल टैक्स पेड, भाई वेल टैक्स पेड और इनकम टैक्स पेड डिडक्शन नहीं मिलेगी। वेल टैक्स सेक्शन फोर्टी ए टू है ना, फोर्टी ए टू क्या कहता है, नॉट अलाउड एज डिडक्शन। कितना अमाउंट था, टू थाउजेंड नहीं मिलेगी। मेडिकल एक्सपेंसेस ना, मेडिकल एक्सपेंसेस किसके हैं उस पर बहुत डिपेंड करता है। कह रहा है medical expenses were incurred during sickness of Raj for Raj की तो है बिजनेस, तो ये तो अपने लिए मेडिकल एक्सपेंसेस पीएनएल अकाउंट में डाल रहा है, शाबाश, बहुत बढ़िया बंदा है ये तो। तो इसको क्या करेंगे, हटा देंगे। भाई आप सोचो, आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो, पर्सनल वाली तो कोई मतलब ही नहीं बनता ना यहाँ पे आने की। मेडिकल एक्सपेंसेस ऑफ राज मतलब ही नहीं बनता। अगर राज का पर्सनल एक्सपेंसेस यहाँ पे आ रहे हैं तो ये गलत है, तीन हजार रुपए एड बैक कर देंगे बच्चों। नेक्स्ट, जनरल एक्सपेंसेस आपको दिए हुए हैं, जनरल एक्सपेंसेस ग्यारह हजार, उससे रिलेटेड कोई नोट दिया है? नहीं दिया, तो मतलब कुछ नहीं दिया तो हम लोग मान के चलेंगे कि बिजनेस के जनरल एक्सपेंसेस हैं। मैं जैसे जैसे पॉइंट करवा रहा हूं ना, और ऑब्वियसली इतने सारे क्वेश्चन तो करवा भी नहीं सकता हूं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। तो आप लोग क्या करो, आप लोग ये चीज देखो कि किस चीज का क्या रीजन दे रहा हूं मैं। जनरल एक्सपेंसेस क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा हुआ तो हम मान के चल रहे हैं कि बिजनेस के जनरल एक्सपेंसेस हैं। डेप्रिसिएशन ऑफ कार, कार का डेप्रिसिएशन कितना रुपए दिया हुआ है, 3000। अब देखो डेप्रिसिएशन एडबैक अलाउ कर देना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, बट एक बात बताओ, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि अगर कोई भी एसेट ड्यूरिंग द ईयर बेच दी जाए तो क्या उस साल का उसको डेप मिलेगा? बच्चों याद करो, हम लोग पढ़ते थे तीन कंडीशंस डेप्रिसिएशन, और पिछली रिवीजन वाली क्लास में भी करवाया हुआ है। क्या एसेट के ओनर होने चाहिए हो आप, नंबर दो asset has been put to use during the year, number तीन asset has not been sold during the year. और क्वेश्चन में देखो ध्यान से लिखा हुआ है asset has been sold during the year for 17,000, क्योंकि एसेट को बेच दिया गया है इसलिए, इसलिए कोई डेप अलाउ ही नहीं होगा। उसने 3 ईयर का डेप लगा लिया है, मैं क्या करूंगा, डेप्रिसिएशन ऑफ कार डिसअलाउ कर दूंगा बेटा। As per income tax this is not allowed. Is that clear? Advance income tax paid, सवाल ही नहीं पैदा होता, एडवांस हो या आउटस्टैंडिंग हो, इनकम टैक्स की डिडक्शन नहीं मिलेगी। कितना अमाउंट, 1000। ठीक है जी, तो ये हमारा डेबिट साइड हो गया। क्रेडिट साइड की बात करें, पहले देख लेते हैं, नोट सारे हो गए, ये वाला नोट हम लोगों ने पढ़ लिया, ये वाला नोट हम लोगों ने कर लिया, मेडिकल एक्सपेंसेस वाली बात हो गई और ये वाला नोट हो गया, है ना। अब क्रेडिट साइड पे देखते हैं, क्रेडिट साइड पे आपको दिया हुआ है बच्चों क्लोजिंग स्टॉक 20,000 रुपए का, फिर gift from father 10,000, sale of car 17,000, income tax refund 3,000। अब बताओ income tax refund, gift from father, ये सब चीजें जो दी हुई हैं, अब क्या करें, incomes credited but not taxable, मैं क्या करूंगा, minus incomes credited but not taxable. मैं उन इनकम्स को जिन इनकम्स को आपने क्रेडिट कर दिया but they are not taxable, मैंने उनको माइनस करना है। एक एक करके चेक करेंगे। सेल्स क्लोजिंग स्टॉक से कोई लेना देना है नहीं। गिफ्ट फ्रॉम फादर, भाई फादर से गिफ्ट, बेकार अकाउंटेंट है तुम्हारा यार, गिफ्ट फ्रॉम फादर को भी उसने यहां डाल दिया। सर अदर सोर्सेज में पढ़ते हैं, रिलेटिव से कोई गिफ्ट मिले, वो आपकी रिलेटिव में भी बेटा वो डेफिनेशन थी ना, गिफ्ट फ्रॉम फादर है भाई, फादर, तो ऐसे केस में तो टैक्सेबल होना ही नहीं चाहिए, जितना मर्जी गिफ्ट मिले। सेल ऑफ कार, अब गाड़ी की सेल वैल्यू भी इसने यहां डाल दी है, भाई ये अकाउंट नहीं जानता, ठीक है। सेल ऑफ कार, गाड़ी की सेल वैल्यू, भाई हम लोग ये तो सुनते थे प्रॉफिट लॉस डालते हैं, इन्होंने तो गाड़ी की सेल वैल्यू भी डाल दी, तो ये बात गलत कर दी, इसलिए हम लोगों को यहां से हटाना पड़ेगा। इनकम टैक्स रिफंड मतलब ही नहीं बनता, जब इनकम टैक्स की डिडक्शन ही नहीं मिलती तो इनकम टैक्स रिफंड टैक्सेबल क्यों होगा?
तो तीन हजार रुपये हम लोग यहाँ पर हटा देते हैं। हाँ, अगर interest on income tax refund होता तो वो टैक्सेबल होता, बट वो यहाँ नहीं होता तब भी, तो कहाँ होता? अदर सोर्सेज में होता। अदर सोर्स है ना, वो आपकी मेन इनकम थोड़ी ना है भाई। Is that clear? अब आप लोगों ने क्या करना है, और कोई इंफॉर्मेशन तो आपको क्वेश्चन में दी नहीं हुई। अब आपने क्या करना है, ऐड वाले प्लस वाले इधर लिख दो, माइनस वाले इधर लिख दो, दस और सत्रह और ये हो जाएंगे ट्वेंटी सेवन और थ्री, थर्टी थाउजेंड। और मैं प्लस वाले अब एक साथ कर देता हूं, प्लस वाले जो हैं वो कितने बन रहे हैं, six twenty five, three thousand, seven fifty, two thousand, three thousand, three thousand और one thousand, thirteen thousand three seventy five, thirteen three seventy five. अब ये एडजस्टमेंट करने के बाद मेरी इनकम कितनी आ रही है चेक करो, twenty six thousand plus thirteen three seven five minus thirty thousand, nine three seven five is my PGBP income, nine thousand three hundred and seventy five is my PGBP income, income from business. समझ में आ गई बच्चों? तो ये लेवल वन और लेवल टू का क्वेश्चन हो गया आप लोगों का। नोट्स आप लोग समझ गए हो, जहां जहां मैंने ये चीज बनाई है इन सब के नोट्स होने चाहिए, नोट्स में दिखाना जरूरी है। ये पर्सनल नेचर क्या है, पर्सनल नेचर वाला नोट डालेंगे इसके ऊपर। डेप्रिसिएशन ऑफ कार के ऊपर एक बहुत अच्छा नोट बनना चाहिए, क्योंकि डेप्रिसिएशन ऑफ कार मिलेगा ही नहीं because car has been sold during the year. और एडवांस इनकम टैक्स तो आपको पता ही है, सेक्शन फोर्टी ए क्लॉज टू। तो बच्चों ये वो रीजंस हैं जिनकी डिडक्शन मिलनी नहीं चाहिए थी। समझ में आ गई बात? तो नोट्स जरूर लिखना, क्योंकि नोट्स के बेसिस पर एग्जामिनर आपको टेस्ट कर पाएगा कि आप लोगों को रट्टा रटाया है या फिर आप लोगों को एक्चुअल में समझ में आया है। चलो आ जाओ पेज नंबर थ्री और हमारे थर्ड क्वेश्चन पे, जो कि हमारा आखिरी लेवल वाला क्वेश्चन है, लेवल थ्री। ना मैंने इस वाले क्वेश्चन में बहुत बढ़िया क्वेश्चन उठाया है, सब चीजें इसके अंदर है, बहुत सारी चीजें इसके अंदर है इनफैक्ट, ठीक है। तो आपको दिमाग लगा के बताना है कि कौन सी चीज की कब कब क्या डिडक्शन मिलेगी। देखो मैं बहुत सारे क्वेश्चंस नहीं करवा सकता हूं, इसलिए जो क्वेश्चंस मैंने करवा रहा हूं, मैंने कोशिश कर रहा हूं कि सारी मैक्सिमम कवरेज मैं कर सकूं, ठीक है। आप लोग प्रैक्टिस करो बच्चों, RTP, MTP, mock test papers, RTP revisionary test papers, जो भी हैं आपके पिछले सालों के पेपर, और उसमें से भी अगर कोई डाउट निकल आता है तो प्लीज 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 आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है double nine seven one nine seven double five two nine. आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हो मुझसे पूछने के लिए, सर इसमें डाउट को कैसे, इस पॉइंट को कैसे सॉल्व करें, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री, मिस्टर जयसिंह जिनकी एज 66 इयर्स है और resident individual furnishes the following particulars relevant for the assessment year 2021। आपके पास ये डेबिट और क्रेडिट साइड पे कुछ इंफॉर्मेशन दी हुई है। हमें क्या कैलकुलेट करना है? हमें टोटल इनकम निकालनी है बच्चों। क्या निकालनी है? टोटल इनकम। आप प्लीज इसकी क्लिक ले लेंगे, पहले आप इसकी क्लिक ले लो एक अलग से, ये वाली फोटो खींच लो अब जल्दी जल्दी, और फिर इसके बाद आप अदर इंफॉर्मेशन की फोटो खींच लो, ठीक है। और अब जो है इसके क्वेश्चन हम लोग करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। तो आओ जरा देखें कि हमने इसको कैसे सॉल्व करना है। कभी भी बड़ा क्वेश्चन जब भी देख लो घबराना नहीं है, सर ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है, सर ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसलिए कभी घबराना नहीं है, जितना बड़ा होगा उतना इंटरेस्टिंग भी होगा, आसान भी होगा, ठीक है। तो आओ जरा देखें क्या इसके अंदर इंटरेस्टिंग है। हाँ जी, तो टोटल इनकम निकालनी है बच्चों, computation of total income, total income मतलब वही taxable income of mister Jaisingh. किस साल के लिए निकालनी है बेटा? फॉर the assessment year 2021-22। हाँ जी, करें स्टार्ट। तो ये हमारा क्वेश्चन है नन्ना मुन्ना सा, और इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं टोटल इनकम में। तो देखो, सबसे पहले तो आपके पास ये पूरा PGBP दिया हुआ है, कैपिटल गेन तो एक छोटा सा अमाउंट ही दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग क्या करो, सबसे पहले तो income under the head PGBP निकाल लो। इनकम अंडर द हेड, बेटा मैं शॉर्ट फॉर्म PGBP जरूर यूज कर, यूज कर रहा हूं, बट आप लोग एग्जाम में ऐसा नहीं कर सकते हो, पूरा आपको डालना पड़ेगा। Income under the head profit and gains of business और प्रोफेशन, ठीक है। अब आपको इनकम अंडर PGBP कैलकुलेट करना है, और इनकम अंडर PGBP कैलकुलेट करने के लिए मेरे को सबसे पहले क्या चाहिए होता है पता है ना आप लोगों को? नेट प्रॉफिट चाहिए होता है। नेट प्रॉफिट आपको दिया हुआ है seven lakh thirty four thousand. Net profit as per P and L account दिया हुआ है सेवन लाख थर्टी फोर थाउजेंड। इसके अंदर हम एड बैक करेंगे बेटा वो एक्सपेंसेस जो डेबिट कर दिए but they are not allowed. ठीक है, अब मैं वो फिर से बोल रहा हूं, आप चाहो तो इसी क्वेश्चन को अलग से सॉल्व, अ, वर्किंग नोट में भी सॉल्व कर सकते हो, मतलब पहले PGBP आप वर्किंग नोट में सॉल्व करके बाद में आप टोटल इनकम निकाल लो, ऐसे भी कर सकते हो, या फिर आप लोग यहीं पर सॉल्व कर सकते हो, जो जो वर्किंग है उसके लिए अलग से नोट्स बना सकते हो। सबसे पहले, सबसे पहले नेट प्रॉफिट मैंने स्टार्ट कर दिया, इसके बाद आपको एक एक करके ऊपर वाले पॉइंट पे देखना है, उसका नोट देखना है। सबसे पहले लिखा है सैलरी टू स्टाफ। अब now salary to staff पे जब मैं जाता हूं तो चेक करता हूं सैलरी टू स्टाफ में कोई पॉइंट लिखा है, जी हाँ लिखा हुआ है, पॉइंट नंबर 3 लिखा है salary to staff includes payment of 8000 to a relative which is unreasonable to the extent of 3000। बच्चों याद करो सेक्शन 40 कैपिटल ए सबसेक्शन 2, जहां पे हम लोग पढ़ते हैं कि अगर मैं किसी को भी रिलेटिव को पेमेंट देता हूं और रिलेटिव को अगर मैं पेमेंट देता हूं जो कि अनरीजनेबल अमाउंट है, तो मुझे अनरीजनेबल अमाउंट की डिडक्शन नहीं मिलनी चाहिए। क्लियरली लिखा है अनरीजनेबल 3000 है, तो मैं यहां पर सैलरी टू रिलेटिव यहां पे मैं लिख दूंगा 3000 rupees. Is that clear? 3000 rupees relative को सैलरी जो मैंने एक्सेस दी है, ज्यादा दिया है, उसकी डिडक्शन मुझे नहीं मिलेगी। नेक्स्ट सैलरी टू स्टाफ में और कोई नोट तो नहीं है, नहीं है, तो इस नोट को काट देते हैं, खत्म हो गया है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं जनरल एक्सपेंसेस। जनरल एक्सपेंसेस दिए हैं बच्चों 48,000। 48,000 के जनरल एक्सपेंसेस में कुछ बातें लिखी हुई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। Expenditure of 4800 rupees incurred by Jaisingh on training of his employees. मुझे एक बात बता दो, हम लोगों ने सेक्शन 37(1 में क्या पढ़ा था? जनरल जनरल डिडक्शन, जिसमें हम लोगों ने यह पढ़ा था कि अगर कोई खर्चा 30 से लेकर 36 तक के सेक्शंस में कवर नहीं होता है और अगर वो खर्चा रेवेन्यू नेचर का है, अगर वो बिजनेस के लिए किया गया है, तो उसकी डिडक्शन मिल जानी चाहिए। तो ध्यान से देखो, 4800 रुपीस क्या ये तीनों कंडीशंस को मीट कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है सर। सर इसकी डिडक्शन मिलनी चाहिए, बिल्कुल मिलनी चाहिए, बिल्कुल मिलनी चाहिए, तो इसलिए इसकी डिडक्शन मिल जाएगी। बी पार्ट, 10,000 रुपए दिया है commission for securing a business order. अरे ये भी कमीशन तो दे रहा है, बिजनेस के लिए ही कर रहा है ना, तो मिल जानी चाहिए, बिल्कुल मिलनी चाहिए। Compensation of 6,000 paid to employee while terminating his service in the business interest. तो 6,000 रुपए का कोई कॉम्पेंसेशन उसने किसी, अ, एम्प्लॉय को टर्मिनेट किया बिजनेस इंटरेस्ट के लिए, मतलब बिजनेस के फेवर में ही कर रहा है ना भाई सब कुछ, तो मिल जानी चाहिए डिडक्शन। तो बेसिकली इस तीनों पॉइंट्स में ये कहना चाहता है कि तीनों पॉइंट्स 48,000 के अंदर इंक्लूडेड है, इसकी डिडक्शन मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए। तो आप क्या बोलोगे? यस, These expenses will be allowed as deduction under section 37(1, general deduction. तो बच्चों जनरल एक्सपेंसेस जो 48,000 है, मैं इसके ऊपर कुछ नहीं करूंगा क्योंकि जो उन्होंने नीचे दिए हुए थे उसमें से कोई भी चीज एड बैक नहीं होनी, माइनस ही रहने देनी है, सब कुछ ठीक है। Bad debts written off, now bad debts written off debit side पे लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है यार, रिजर्व नहीं होना चाहिए, अगर रिजर्व है तो दिक्कत है, ये रिजर्व नहीं है बच्चों तो बैड डेट की डिडक्शन मिल जाएगी। मैं आगे बढ़ता हूं। रिजर्व फॉर लॉसेज, नाउ यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा, रिजर्व फॉर लॉसेज को एड बैक करना पड़ेगा। कितना अमाउंट है reserve for losses? Reserve for losses है बच्चों 2000 रुपए का, मैं यहां पर एड बैक कर देता हूं। Next, fire insurance premium, advertisement और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस मिला के, अच्छा सॉरी, फायर इंश्योरेंस प्रीमियम 3200 रुपए का। फायर इंश्योरेंस प्रीमियम की कोई डिडक्शन मिलनी चाहिए सर? बिल्कुल मिलनी चाहिए, ऑफिस का ही तो है, तो मिल जानी चाहिए। इसके रिलेटेड कोई नोट तो नहीं दिया हुआ? नहीं दिया हुआ। आगे बढ़ते हैं। सर रिजर्व फॉर लॉसेज हो गया, फायर इंश्योरेंस हो गया, एडवर्टीजमेंट, now advertisement 4000 रुपए का लिखा है और ये इसमें 1600 रुपए का आउटस्टैंडिंग खर्चा लिखा है, 2400 रुपए पेड होगा, ठीक है। हम तो पूरा पूरा एक, अ, अ, वो देखेंगे ना एक्रूअल बेसिस पर कितना खर्चा है। एक बात बताओ, एडवर्टीजमेंट में हम लोगों ने एक नोट पढ़ा था, बिल्कुल पढ़ा था। एडवर्टीजमेंट में हम लोगों ने नोट में क्या पढ़ा था, section 37 2B। Sir advertisement expense दो टाइप के होते हैं, रेवेन्यू और कैपिटल। बेटा मैं फिर से बता रहा हूं, जिसने नहीं पढ़ा हुआ प्लीज एक बार मेरे डिस्क्रिप्शन पे जाके जरूर उस वीडियो को देखें, एक बार आपको फटाफट रिवाइज हो जाएगा। 37 2B में revenue expense, capital expense. Revenue expense दो तरह के होते हैं, पॉलिटिकल पार्टी के पैम्पलेट, ब्रोशर, मैगजीन अगर मैं उसमें वहां पे एडवर्टीजमेंट करवाई तो वहां पे डिडक्शन यहां नहीं मिलती, एटीजीजीबी, एटीजीजीसी में मिलती है। और अगर आप बात कर रहे हो अदर, अदर एडवर्टीजमेंट, कोई तरीके की कोई और एडवर्टीजमेंट जैसे टीवी, न्यूज़पेपर वगैरह, तो ऐसे ऐड की आपको डिडक्शन मिल जाती है बिजनेस में। अब यहां पर एडवर्टीजमेंट के बारे में लिखा हुआ है, क्या लिखा है? That advertisement expense include 3400 being the cost of two diaries. बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, सर ये तो कैपिटल, अरे भाई कैपिटल कैसे, ये तो दे रहे हो, एडवर्टाइज कर रहे हो, प्रमोशन। वो होता नहीं, वो एक डायरी होती है, एग्जीक्यूटिव डायरी, उस एग्जीक्यूटिव डायरी के अंदर आपकी कंपनी का नाम प्रिंटेड होता है, उसमें, अ, ब-, बन, अ, जिस किसी भी पर्सन को आप दे रहे हो, अपने क्लाइंट्स को दे रहे हो, उनको इंप्रेस करने के लिए ताकि वो आपके साथ जुड़े रहे, समझ में रहे। तो वो एग्जीक्यूटिव डायरी 3400 रुपए की बनाई है, क्या फर्क पड़ता है? Yes it is allowed as deduction. तो बेसिकली ये 4000 रुपए में आउटस्टैंडिंग देके सिर्फ आपको कंफ्यूज कर रहे हैं। अच्छा ये एक जो पॉइंट है ये कंफ्यूज कर रहा है, नीचे वाला पॉइंट भी कंफ्यूज कर रहा था, बट इसका कुछ नहीं करना, रेवेन्यू नेचर का खर्चा है, मिल जाएगी डिडक्शन। अच्छा ये जो 2400 और 1600, 1600 आउटस्टैंडिंग है सर, ये तो खर्चे की डिडक्शन नहीं मिलनी चाहिए आउटस्टैंडिंग। अरे भाई एक्रूअल, क्या एडवर्टीजमेंट खर्चा सेक्शन 43 बी में आता है, एक्चुअल पेमेंट में आता है। एक्चुअल पेमेंट याद है बच्चों, कुछ हम लोगों ने 6-7 पॉइंट्स पढ़े थे जो एक्चुअल पेमेंट बेसिस पे ही डिडक्शन मिलती है, क्या उसमें आते हैं? नहीं, तो बच्चों मिल जानी चाहिए डिडक्शन। फिर हमें कुछ करना चाहिए सर इसका? कुछ भी नहीं करना, यही तो मुश्किलें हैं, यही तो समझना है भाई।
अब क्वेश्चन आपको दे देगा कंफ्यूज करने के लिए, आप लोगों को समझना है कि मुझे करना है या नहीं करना deduction. Interest on own capital, now इसकी डिडक्शन नहीं मिलती, ये बात हम पहले भी क्लासेस में, पहले वाले क्वेश्चन में भी कर चुके हैं। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना अमाउंट है interest on capital? Thirty five hundred rupees, thirty five hundred rupees. Next, interest on bank loan. अब बैंक लोन अगर बिजनेस के लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चेक करो, कुछ नहीं लिखा हुआ, आगे बढ़ते हैं, तो बिजनेस के लिए ही मान के चलेंगे। ये हो गया, ये हो गया। Expenditure on acquisition of patent right and put to use on June 30, 2019. Now, what is patent right? Patent right is an intangible asset. और बच्चों हम लोगों ने पढ़ा है इनकम टैक्स के अंदर पेटेंट राइट यानी इंटेंजिबल एसेट्स पर डेप्रिसिएशन 25% मिलता है। इन लोगों ने, नलायकों ने पूरा ही अमाउंट डाल दिया है पीएनएल अकाउंट में डेबिट साइड पर, 17,000। डेप नहीं डाला, पूरा अमाउंट डाल दिया। भाई गलत है तो ठीक करें इसको, करते हैं ठीक। कैसे करेंगे ठीक? जो एक्सपेंडिचर दिया हुआ है ऑन पेटेंट राइट, हम इसको पूरे को एड बैक कर देते हैं। सर उसका डेप्ट तो मिलेगा? हाँ बेटा बिल्कुल मिलेगा। मैं क्या करता हूं, नीचे एक्सपेंसेस टू बी डेबिटेड लिख देता हूं, और एक्सपेंसेस टू बी डेबिटेड में बच्चों मैं क्या करूंगा, इस डेप्रिसिएशन ले लूंगा ऑन पेटेंट्स। सत्रह हजार रुपए का डेप्रिसिएशन मैं जब कैलकुलेशन करूंगा तो मैं जून तीस दो हज़ार उन्नीस, तो बच्चों पुट टू यूज भी 180 डेज से ज्यादा है। बच्चों याद है ना आप लोगों को, ये चीजें देखनी पड़ती हैं। 180 डेज से ज्यादा है इसलिए पूरा 25% ही मिलेगा। तो 17,000 का 25% डेप मिलेगा, विच इज 4250, 4250, 4250 मिल जाएगा डेप। ओके सर, मजा आ गया सर, बढ़िया हो गया ये तो। नेक्स्ट बढ़ते हैं, डेप्रिसिएशन ऑन पेटेंट्स हो गया ना। नेक्स्ट आ जाते हैं lump sum consideration for acquiring know how. Now know how ये भी एक इंटेंजिबल एसेट है और आपने 3 मार्च 2020 को खरीदा, यानी पुट टू यूज 180 डेज से कम बन रहा है, और इन्होंने तो पूरा ही पी एंड एल अकाउंट में डेबिट कर दिया, गलत कर दिया। तो क्या करें, एड बैक कर दें, expenditure on know how add back कर दें बच्चों। कितना अमाउंट है, 60,000 रुपए, एड बैक कर देते हैं। और इसके बाद इसके ऊपर भी क्या निकालेंगे, डेप्रिसिएशन। बट इसके ऊपर जो डेप्रिसिएशन निकालेंगे उसका रेट होगा 12.5%, ऊपर वाले का हमने 25% लिया था, इसका क्या लेंगे 12.5। क्यों? क्योंकि ये लेस देन 180 डेज है बच्चों। 60,000 का 12.5।
तो ये आएगा 7500। तो 7500 रुपीज का डेप्रीसिएशन यहां पर हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे और उसकी डिडक्शन हमें अलाउ हो जाएगी। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में यह भी बात आ रही होगी, सर क्या हम लोग ऐसे नहीं कर सकते कि पेटेंट राइट सत्रह हजार रुपए है, फोर टू फाइव जीरो माइनस यहीं पे करके दिखा देते हैं, डिफरेंस अमाउंट एड बैक कर देते हैं। बेटा वो भी चीज कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, बट आपको फिर भी डेप्रिसिएशन की एक्सप्लेनेशन तो देनी ही पड़ेगी। तो आपकी मर्जी है, आप अगर प्रेजेंटेशन में वो दिखाना चाहते हो फिर भी आपको एक नोट बनाना पड़ेगा। और यहां पर तो क्लियर हो गया ना, आपने पूरा एक्सपेंडिचर डिसअलाउ कर दिया, नीचे डेप अलाउ हो जाएगा। नोट आपको डेप्रिसिएशन को तो देना ही है, बट वहां पर वो डिफरेंस के बारे में भी आपको बताना पड़ेगा कि आपने उसमें से माइनस क्यों किया, वो जो एक्सेस अमाउंट है, तो वो उसके बारे में आप लिखोगे। तो मैं ये, आ, बेटर कहूंगा, मैं आपको ये कहूंगा कि ये चीज़ बेटर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। हालांकि आप अगर आप में से वो बच्चे भी वो करते हैं तो मुझे, आ, मुझे नहीं लगता उसमें कोई परेशानी होनी चाहिए। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट को भी कोई परेशानी होनी चाहिए, बिल्कुल उसके मार्क्स मिलने चाहिए। बात तो एक ही है, लॉजिक तो एक ही है, एक्सेस अमाउंट एड बैक कर दिया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं। तो मैं था, ये दोनों पॉइंट्स को कवर अप कर लिया हम लोगों ने। अब आते हैं प्लांट एंड मशीनरी का डेप्रिसिएशन दिया अट्ठाईस हजार और plant and machinery as per income tax already दिया उनतीस सात सौ। तो भाई इनकम टैक्स वालों को उनतीस सात सौ दिया है और वैसे अट्ठाईस हजार मतलब सत्रह सौ कम डेप्रिसिएशन अलाउ किया, तो करना पड़ेगा। Depreciation on plant and machinery कितने रुपए का डेप्रिसिएशन और अलाउ करूं? सेवनटीन हंड्रेड रुपीज। आगे बढ़ते हैं बच्चों, outstanding sales tax excise duty. Outstanding का मतलब है ये वो अमाउंट है जिसने जिसको आपने अभी तक नहीं दिया। और अगर आपको याद हो बच्चों इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में, इनडायरेक्ट टैक्स में हम लोगों ने सेक्शन 43 बी में पढ़ा था कि इनडायरेक्ट टैक्स पे करेंगे तो ही डिडक्शन मिलेगी, पे नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगी। तेरह हजार रुपए इसकी डिडक्शन नहीं मिलनी चाहिए। सर देख तो लो, सर कोई नोट तो नहीं है? हाँ ये तो जरूर देखना चाहिए। आ नीचे नोट है। Out of outstanding sales tax and excise duty 3000 is paid on July 10 2020, यानी आपकी रिटर्न से पहले पहले रिटर्न की डेट दी हुई है इकतीस जुलाई। आप लोगों को भी पता होना चाहिए इंडिविजुअल्स की ड्यू डेट की रिटर्न, रिटर्न ऑफ ड्यू, रिटर्न की ड्यू डेट इकतीस जुलाई होती है, कंपनीज की तीस सितंबर होती है, वो इंडिविजुअल जिनकी ऑडिट मैंडेटरी है तीस सितंबर होती है। यस या नो? तो बच्चों यहां पर एक इंडिविजुअल की बात हो रही है मिस्टर जयसिंह की, ऑडिट के बारे में कुछ लिखा नहीं हुआ तो हम मान के चलेंगे इकतीस जुलाई। ऑब्वियसली अगर नहीं भी दिया होता तो हम इकतीस जुलाई ही बोलते। तीन हजार रुपये पे कर दिया दस जुलाई को, आठ हजार पे किया अक्टूबर थ्री को, क्या मिलेगी अक्टूबर थ्री? नहीं। आपको याद होगा फोर्टी थ्री बी में हम लोगों ने ये पढ़ा था कि अगर आप रिटर्न से पहले पहले भी पे कर दो ना तब भी डिडक्शन मिल जाती है। प्लीज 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 नहीं याद आ रहा, मैं फिर से कह रहा हूं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, प्लीज एक बार रिवीजन कर लेंगे। Three thousand is paid on tenth July, दस हजार रुपए की डिडक्शन नहीं मिलेगी क्योंकि आठ हजार तो आपने रिटर्न के बाद पे किया और दो हजार तो पे ही नहीं किया, तो आपको दस हजार रुपए की डिडक्शन नहीं मिलेगी। Outstanding sales tax and excise duty. अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर ये तो सेल्स टैक्स एक्साइज ड्यूटी कहां से, अब तो जीएसटी है। बेटा देखो ऐसा है, कोई पुराना भी हो सकता है, कोई पुराना टैक्सेस भी हो सकता है जो अभी तक आउटस्टैंडिंग हो, वैट एक्साइज ड्यूटी वगैरह वगैरह। तो अगर ऐसा कुछ है तो आप लोग आउटस्टैंडिंग देखो, अगर क्वेश्चन में आउटस्टैंडिंग जीएसटी दिया हुआ है तो हमें जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देना है, सेल्स टैक्स एक्साइज ड्यूटी दिया तो ये भी गलत नहीं है, अभी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि कोई पुराना टैक्सेस हो सकता है किसी का बनता हो रहता हो। तो ये outstanding sales tax excise duty कितनी है बच्चों, मैं कितना एड बैक कर दूं, दस हजार रुपये एड बैक कर दूं, क्योंकि तीन हजार रुपए की तो डिडक्शन मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं। सर ये वाला भी पॉइंट हो गया, सर ये वाला तो समझ में आ गया, सर ये खत्म हो गया, बहुत ही बढ़िया, फिफ्थ पॉइंट खत्म। अब आ जाते हैं बच्चों क्रेडिट साइड पे। नाउ क्रेडिट साइड पे आपको gross profit commission and discount दिया, ये एक आम इनकम है बिजनेस की, कोई दिक्कत नहीं है अनटिल अनलेस इसके ऊपर कोई नोट दिया हो, इसके ऊपर कोई नोट नहीं दिया। सन्ड्री रिसिप्ट्स भी क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा, हम मान के चलेंगे कि ये जनरल, जैसे हम लोग PGBP में जनरल एक्सपेंसेस बात करते हैं, इनकम में PGBP में इनकम में सन्ड्री रिसीप्ट्स बोलते हैं, जनरल रिसीप्ट्स हो गई, तो मेरे को लगता है इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। Short term capital gain on sale of investments. Now अगर मेरे को कोई capital gain on sale of investments हो रहा है तो बच्चों इसका अलग तो एक सेपरेट हेड है, तो क्या मुझे इधर डालना चाहिए? नहीं सर, तो मुझे कहां डालना चाहिए? मुझे इसको कैपिटल गेन के हेड में डालना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, incomes credited but not taxable under this head, तो मैं उसको हटा दूंगा। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कितने रुपए का बेटा, थर्टी वन थाउजेंड का, मैं इसको हटा रहा हूं, ये नहीं आएगा। इसके अलावा, इसके अलावा एक पॉइंट नंबर सिक्स रह गया बच्चों, हम लोगों ने सारे कवर अप कर लिए, पॉइंट नंबर सिक्स रह गया, income of Jaisingh from company deposit is twelve thousand. Company deposit, आपने कहीं कंपनी में डिपॉजिट किया उस पर इनकम मिल रही है, भाई ये तो अदर सोर्सेज की इनकम है, बिजनेस थोड़ी ना ये कोई आपका। तो बारह हजार रुपए पी एंड एल में शो नहीं किया, बिल्कुल सही किया अकाउंटेंट ने, यहां नहीं भी करना था तो कहां करेंगे हम इसको, अदर सोर्सेज में करेंगे। तो इसीलिए हम इसको कुछ भी नहीं करेंगे यहां पर, और PGBP इनकम कैलकुलेट कर लेंगे। PGBP, अ, अब आ जाना चाहिए आपका, PGBP कितना आ रहा है, मैं इसको कंप्लीट कर देता हूं। तो मेरी PGBP इनकम आ गई है बच्चों, PGBP इनकम आप लोग भी प्लीज कैलकुलेट कर लो कितना आ रहा है, seven lakh thirty four thousand seven thirty four plus three thousand plus two thousand plus thirty five hundred plus seventeen thousand plus sixty thousand plus ten thousand minus four two five zero minus seventy five hundred minus seventeen hundred.
इसके अलावा minus thirty one thousand. Seven eight five zero five zero. I hope सबका यही आंसर आ रहा होगा, प्लीज चेक करेंगे। Seven eighty five zero five zero, ये आ गया मेरा income from business. Now income from business आ गया है, बट मुझे कंप्लीट नहीं हुआ अभी, मेरे को इनकम फ्रॉम बिजनेस के साथ साथ मुझे और भी करना है। इनकम फ्रॉम बिजनेस में यहाँ पे लिख दूंगा seven eight five zero five zero. अब मुझे इसमें ऐड करना है income from capital gain, income under the head capital gain, जो कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आया था बच्चों इकतीस हजार रुपए का। इसके अलावा income under the head other sources, other sources कितनी इनकम दी हुई है, जो कि बारह हजार रुपये दी है कंपनी डिपॉजिट से जो कमाया बारह हजार रुपये। दैट्स इट। तो ये मेरी ग्रॉस टोटल इनकम आ जाएगी बच्चों, gross total income GTI, GTI. तो ये मेरा आ गया seven eight five zero five zero plus thirty one thousand plus twelve thousand, eight two eight zero five zero मेरी ग्रॉस टोटल इनकम आ गई है। Eight two eight zero five zero मेरी ग्रॉस टोटल इनकम आ गई है। कोई डिडक्शन एटी सी वाली नहीं है, तो यही ग्रॉस टोटल इनकम मेरी टोटल इनकम बन जाएगी। तो आप लोग बट फॉर्मेट में जरूर लिखोगे deductions under section eighty C to eighty U. मैंने जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन उठाया क्योंकि मेरे को नहीं पता आप लोगों ने डिडक्शंस किस तरीके से कंप्लीट करा है या नहीं किया, तो आप लोग प्लीज कंप्लीट करेंगे तभी आप वो पूरा टोटल इनकम वाले क्वेश्चंस कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये मेरा टोटल इनकम आ गया, कितना आएगा eight two eight zero five zero. ऐसा क्लियर बच्चों? आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। तो प्लीज इसको फटाफट सब लोगों ने कोई क्लिक ले लो तो ज़्यादा बेटर है। मैं एक एक करके पेज पे रुकता हूँ। अब यहाँ पे क्लिक लेने के बाद मैं यहाँ आ जाता हूँ और लास्ट में, हाँ, तो मेरे हिसाब से आप लोगों ने क्लिक ले ली होगी। मैं आगे बढ़ता हूँ बच्चों। समझ में आया है क्वेश्चन लेवल थ्री का क्वेश्चन। अब हम लोग जो क्वेश्चन करने वाले हैं वो है लेवल थ्री का ही प्रोफेशन का क्वेश्चन।
हाँ जी, तो लेवल 3 में एक प्रोफेशन वाला क्वेश्चन भी देख लेते हैं बच्चों। अब प्रोफेशन वाले क्वेश्चन में खास बात क्या है, प्रोफेशन वाले क्वेश्चन में चीजें कैश बेसिस पे होती हैं। आपको क्वेश्चन में लिखा है doctor Avinash Gupta is a renowned medical practitioner who maintains books of accounts on cash basis. क्या लिखा है? कैश बेसिस। तो आपको कैश बेसिस पे दिया हुआ है। The following is the receipt and payment account for the year ended 1920। तो 1920 का रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दिया हुआ है। और आप लोग तो जानते ही है बच्चों, receipt and payment is just like cash book. Cash आया, कैश गया, आया तो इनकम, गया तो खर्चा। तो ये इन्होंने रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दिया है, तो इनका यही इनकम एंड एक्सपेंडिचर भी होता है बेसिकली, अगर, अगर वो कैश बेसिस पे अकाउंटिंग करते हैं तो। इज दैट क्लियर? अब ये क्लियरली लिखा हुआ है कि ये कैश बेसिस पे करते हैं। जब ये कैश बेसिस पे करते हैं तो हमारा कॉन्सेप्ट सिर्फ कैश बेसिस पे ही दिमाग चलना चाहिए कि भाई कैश बेसिस पर कब इनकम होगी और कब खर्चे होंगे। आओ देखते हैं बच्चों कैश बेसिस पर हमें कैसे इसको फाइंड आउट करना है। तो ये आपको रिसिप्ट पेमेंट दिया हुआ है, okay. Compute income from profession, अच्छी बात यह है कि आपको इनकम फ्रॉम प्रोफेशन निकालना है, पूरा पीजीबी, अ, पूरी टोटल इनकम नहीं निकालनी। After taking to the following information, books worth rupees 25,000, ठीक है, बुक्स वगैरह का हम लोग देख लेंगे, ये कुछ नोट्स दिए हुए हैं। ओके सर, सर अब स्टार्ट करते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को, और इसके लिए हमें फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? फॉर्मेट थोड़ा चेंज, थोड़ा चेंज क्या, बहुत सिंपल करना पड़ेगा। तो हम लोग फॉर्मेट करेंगे ये वाला जो मैं आपके साथ कराने वाला हूं, देखना ध्यान से। Computation of income from profession of, किसका बना रहे हैं हम? Doctor Avinash, for the assessment year 2020-21। बेटा देखो, मैंने पूरी कोशिश की है सारे पॉइंट की कवरेज करने की, जो जो पॉइंट सारे कवर हो जाते हैं। कुछ पॉइंट्स ऑब्वियसली एक आधे पॉइंट और रह गए होंगे तो वो आप लोग भी प्रैक्टिस करो, कोई डाउट हो तो जरूर पूछ सकते हो। रिजल्ट चाहिए भाई, ठीक है। अब इधर देखो पर्टिकुलर्स, और यहां पे लिखते हैं अमाउंट। ओके सर, अब देखें प्लीज, अब हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि हमें प्रोफेशन की इनकम निकालनी है तो यहाँ पर हम लोग सीधा सीधा प्रोफेशन वाले फॉर्मेट से चलते हैं, स्टार्ट करते हैं, जिसके अंदर हम लोग सीधा टैक्सेबल रिसीट्स लिखेंगे, जो रिसीट्स टैक्सेबल होनी चाहिए। अब टैक्सेबल रिसीट्स कैसे लिखनी है, आप लोग एक एक करके चेक करोगे कि कौन कौन सी रिसीट्स टैक्सेबल होनी चाहिए। तो प्लीज आप लोगों ने फोटो खींच ली होगी ऑब्वियसली क्वेश्चन इसकी एज इट इज फोटो खींच लो और फिर इसकी, ठीक है। अब जरा देखो, आपने बैलेंस फॉरवर्ड फॉरवर्ड दिया ना, balance brought forward is cash balance ना, तो इसका तो कोई लेना देना नहीं है, नहीं है सर। कंसल्टेशन फीस की बात करते हैं, ये हमारा बिजनेस की टैक्सेबल रिसीट हो सकती है। अच्छा, जब कैश बेसिस पे अकाउंटिंग कर रही है तो हम इनकम टैक्स भी कैश बेसिस पे ही निकालेंगे। कंसल्टेशन फीस सर पिछले साल की भी, अ, पांच हजार रुपए इस साल में मिली है, पिछले साल की इस साल में मिली है, तो क्या पिछले साल की इनकम में शो किया होगा? नहीं किया होगा सर, इस साल में ही करेंगे ना, हम एक्रूअल थोड़ी ना कर रहे हैं, हम तो कैश बेसिस कर रहे हैं, तो इस साल में करेंगे। तो 18-19 की 19-20 की एक लाख चालीस हजार रुपए की टोटल कंसल्टेशन फीस है। तो मैं एड बैक कर, अ, सॉरी, मैं एड बैक कह रहा हूं, एड बैक वर्ड यूज नहीं करेंगे यहाँ पर। हम लोग सिंपली टैक्सेबल रिसीट्स, हम लोग सिंपली PGBP इनकम इसमें आसान तरीके से निकालते हैं, taxable receipts minus payment allowed as deduction और प्रोफेशन की इनकम आ जाती है। कंसल्टेशन फीस आ गई 1,40,000। इसके अलावा सर और क्या चीजें आ सकती हैं? आओ बेटा कंसल्टेशन फीस हो गया है, एक एक करके पॉइंट को आगे बढ़ाते रहते हैं। ये हो गया है विजिटिंग फीस, विजिटिंग फीस भी तो बेटा डॉक्टर कमाते हैं ना। 30,000 की विजिटिंग फीस जो है वो भी आपकी टैक्सेबल रिसीट्स में आएगी, तो मैं यहाँ ऐड कर देता हूँ विजिटिंग फीस। कितनी अमाउंट है बेटा? विजिटिंग फीस है 30,000 सर, ओके तो जी 30,000 विजिटिंग फीस आ गई। नेक्स्ट आ जाते हैं लोन फ्रॉम बैंक। नाउ इन्होंने रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में लोन एंड फ्रॉम बैंक सही दिखाया है, क्योंकि रिसिप्ट एंड पेमेंट का मतलब क्या है कि कितना आया, आया मतलब इनकम थोड़ी ना जरूरी है, लोन लिया वो भी तो पैसा आया ना, इज दैट क्लियर? हालांकि वो हमारी लाइबिलिटी है बट आया तो है ना पैसा, तो रिसिप्ट एंड पेमेंट में उन्होंने गलत नहीं किया। हम लोगों ने समझना है कि ये इनकम है या नहीं, नहीं है इनकम सर, लोन इनकम थोड़ी ना होती है, गलत। सेल ऑफ मेडिसिन इनकम है, सेल ऑफ मेडिसिन इनकम है, तो आ जाओ बच्चों सेल ऑफ मेडिसिन लिख लेते हैं। सेल ऑफ मेडिसिन इनकम है कितने रुपए की? 60,000 rupees. Sale of medicine 60,000 rupees. Gifts and presents, आपको साथ साथ नोट भी चेक करना है, कहीं नोट तो नहीं है इसके ऊपर। Gifts and presents, gifts and presents, gifts and presents के ऊपर एक नोट है, नोट नंबर 4 लिखा है include 2000 from patients in appreciation of the medical service. 5000 के गिफ्ट में से मेडिकल सर्विस की एप्रिसिएशन के लिए गिफ्ट मिला है, कहां पे जाएगा? PGBP, कहां लिखा है? सेक्शन 28, एनी बेनिफिट और परक्विजिट रिसीव्ड in while running your business या while running your profession, then in that case that should be taxable under the head PGBP. तो बच्चों ये दो हजार रुपये एप्रिसिएशन ऑफ मेडिकल सर्विस है, इसलिए gifts in appreciation of service दो हजार रुपये that should be taxable under the head PGBP. अच्छा, दूसरा तीन हजार बर्थडे गिफ्ट्स मिले हैं ना, ये birthday gifts that should not be taxable under the head this PGBP, but that can be taxable under the head other sources अगर अमाउंट फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा हो जाए। समझते हो बच्चों, गिफ्ट्स एंड प्रेजेंट्स, तो ये वाला पॉइंट हो गया है। Royalty for the articles publish in various journal, royalty. Now this royalty, भाई अगर मैं बात कर रहा हूं एक प्रोफेशन की, तो रॉयल्टी, मैं, मैं डॉक्टर हूं भाई, अगर मेरे को रॉयल्टी मिल रही है एक आर्टिकल्स लिखने की, तो वो मेरी अलग इनकम है, that will come under the head other sources. Dividend other sources, वैसे तो dividend from domestic companies exempt है ना। Interest on government securities other sources, तो ये वो इनकम है जो अदर सोर्सेज में जाएंगी। हम लोगों ने तीनों पॉइंट्स पढ़ लिए हैं, बट इसका PGBP में कोई लेना देना नहीं है, तो मैं PGBP को टैक्सेबल रिसीट्स को क्लोज कर देता हूं। ये मेरी टैक्सेबल रिसीट्स आ गई हैं, ठीक है, इस टैक्सेबल रिसीट्स को क्लोज कर देते हैं। ये आ गया one seventy two lakh thirty two thousand, two lakh thirty two thousand. अब हम क्या करेंगे बच्चों, अब हम लोग लिखेंगे यहां पर पेमेंट्स अलाउड एज डिडक्शन। अब पेमेंट्स अलाउड एज डिडक्शन देखेंगे। अब पेमेंट्स अलाउड एज डिडक्शन में देखेंगे तो एक एक करके पेमेंट्स देखेंगे कौन सी पेमेंट्स हैं। रेंट ऑफ द क्लिनिक, कितना रेंट दिया है, चौबीस आठ सौ, बारह सौ। सर अगले साल का भी दिया हुआ है, अरे क्या फर्क पड़ता है, दे दिया ना इस साल, तो इस साल में जो दे दिया पूरा रेंट ऑफ द क्लिनिक यहां पे ही आएगा। अच्छा, गिफ्ट एंड प्रेजेंट्स पे मैं ये एक टिक मार देता हूं कि ये वाला हो गया है। रेंट ऑफ क्लिनिक आ जाएगा, मेरे ख्याल से छब्बीस हजार रुपये बन रहा है, तो छब्बीस हजार रुपये आ जाएगा। नेक्स्ट, रेंट ऑफ क्लिनिक के बाद वाटर इलेक्ट्रिसिटी बिल, भाई खर्चा है ना ऑफिस का, बिल्कुल दो हजार रुपये आएगा water and electricity bill. Next, water electricity bill के बाद परचेज ऑफ प्रोफेशनल बुक्स। ना बुक्स के ऊपर तो भाई डेप मिलता है, है ना, बुक्स के ऊपर डेप्रिसिएशन मिलता है। अगर बुक्स की डेप्रिसिएशन की बात करें तो मैक्सिमम डेप्रिसिएशन का रेट अब फोर्टी परसेंट हो गया। आपको याद होगा पहले डेप्रिसिएशन एनुअल पब्लिकेशन पे हंड्रेड परसेंट होता था, अदर बुक्स पे सिक्सटी होता था। अब गवर्नमेंट ने पिछले दो सालों से इसको मैक्सिमम फोर्टी परसेंट पे ले आई है, तो इसलिए फोर्टी परसेंट डेप ही मिलेगा। बट बुक्स भी यहां पर दो दी हुई है, books worth rupees twenty five thousand on fifteen five nineteen purchase किए गए थे, एनुअल पब्लिकेशन फाइव टू two thousand twenty को परचेज किए गए थे। तो इस पर तो एनुअल पब्लिकेशन वाली जो वैल्यू है उस पर तो हाफ रेट मिलेगा और इस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे फुल रेट मिलेगा। तो आओ डेप्रिसिएशन ऑन बुक्स लिख लेते हैं, डेप्रिसिएशन ऑन बुक्स।
तो अगर मैं बात करूं 25,000 की, तो 25,000 पर तो पूरा 40% डेप मिलेगा, प्लस जो 15,000 रुपए की बुक्स रह गई, क्योंकि टोटल मेरे ख्याल से 40,000 की बुक्स थी, है ना। अब इस 40,000 की बुक्स में से 15,000 की जो बुक्स रह गई बच्चों, इस पर डेप्रिसिएशन 20% मिलेगा, यानी total depreciation will be 13,000। तो बुक्स का काम डन। अच्छा प्लीज, अ, आप लोग क्या करो, इस बुक्स के लिए जरूर एक वर्किंग नोट बनाना, इसके लिए वर्किंग नोट बना लेना, वो बुक्स वो ब्लॉक वाला एक, अ, वर्किंग नोट बन जाएगा जिसके अंदर आप ये शो करोगे। मैंने यहीं पर कर दिया है, आप लोग जरूर नोट्स में बनाएंगे। इसके बाद आपके पास क्या दिया हुआ है, तो रेंट हो गया है, वाटर इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया है, प्रोफेशनल बुक्स हो गया है, हाउस होल्ड खर्चे, क्या घर के खर्चे आपके एक्सपेंसेस हैं बच्चों? नहीं है, गलती से लिख दिया है, यहां नहीं आएगा। तो इसको आगे बढ़ते हैं, क्योंकि हम लोगों ने डेबिट नहीं किया हुआ है ना, हम लोग तो एक एक करके चीजों को उठा रहे हैं, हम प्रॉफिट से थोड़ी ना उठा रहे हैं बच्चों, हम लोग तो taxable receipt minus payment allowed deduction कर रहे हैं, तो हम लोगों ने उसकी अभी तक डिडक्शन ली नहीं, तो लेनी भी नहीं है। Collection charges for dividend income, now ये डिविडेंड इनकम में से माइनस होगा अदर सोर्सेज में, इसलिए इसका कोई यहां पर रोल नहीं है। मोटर कार परचेज किया 1,30,000 रुपए का, तो इस मोटर कार का तो डेप्रिसिएशन मिलना चाहिए। कार परचेज की वन वन ट्वेंटी को, तो बच्चों less than one eighty days put to use हुआ है, तो इसलिए हाफ रेट डेप्रिसिएशन मिलेगा। तो मैं लिख रहा हूं डेप्रिसिएशन ऑन कार, ठीक है। इसके लिए भी प्लीज वर्किंग नोट बना लेना। मैं यहां पर क्योंकि मेरे पास टाइम की लिमिटेशन है तो मैं सारा नहीं कर सकता हूं, बट मैं आपको कार का डेप्रिसिएशन 1,30,000 का 15% नॉर्मल रेट होता है, 7.5 मिलेगा बेटा। 1,30,000 का 7.5%, 1,30,000 का 7.5% विच इज 9750। और उस 9750 में भी एक दिक्कत है कि लिखा है it is estimated at 1/3 use of car is for personal use. ओले, अच्छा, तो ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन आ गई है, ये पर्सनल यूज के लिए। तो इसका मतलब है जो मैंने 9750 अभी कार का डेप्ट निकाला है उसका 1/3 तो पर्सनल के लिए, तो हमें कौन से वाला लिखना है, सिर्फ बिजनेस वाला। तो यहां पर आएगा 9750 का 2/3 विच विल बी 6500, यानी डेप्रिसिएशन ऑन कार मुझे 6500 की अलाउ हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं बच्चों, डेप्रिसिएशन ऑन कार हो गया है, सर्जिकल इक्विपमेंट्स भी खरीदे हैं आप लोगों ने, 4 सितंबर को खरीदे हैं आपने, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, ये तो 180 डेज से ज्यादा बनता है। तो सर्जिकल इक्विपमेंट में मैं डेप्रिसिएशन लूंगा। आप लोगों ने सर्जिकल इक्विपमेंट खरीदा है, ये बात यहां लिखी हुई है, ये हो गया सर्जिकल इक्विपमेंट 24,800 के हैं, तो मैं यहां पर डेप्रिसिएशन बिल्कुल लूंगा, डेप्रिसिएशन ऑन सर्जिकल इक्विपमेंट्स।
इसके लिए भी आप लोग जरूर वर्किंग नोट बनाएंगे। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी वाला जो फॉर्मेट होता है जरूर होना चाहिए। चौबीस आठ सौ पर आप यहाँ पर चौबीस आठ सौ रुपये पर आप यहाँ पर पूरा पंद्रह परसेंट डेप्रिसिएशन आपको मिल जाएगा चौबीस आठ सौ पर। तो चौबीस आठ सौ उसका फिफ्टीन परसेंट होता है थ्री सेवन टू जीरो। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया है। इनकम टैक्स की डिडक्शन मिलती नहीं है तो इसको भी छोड़ देते हैं, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, मैंने डेप्रिसिएशन ये कार वाला पॉइंट हो गया है, सर्जिकल इक्विपमेंट्स ये वाला पॉइंट भी हो गया है। ठीक है सर, इनकम टैक्स की डिडक्शन नहीं मिलती, banking cash transaction tax sir मिलती है, आप ही ने बोला था sir, section number thirty six, section number thirty six कितना अमाउंट है? थ्री थाउजेंड, तो थ्री थाउजेंड की यहां डिडक्शन मिल जाएगी। इसके अलावा सैलरी टू स्टाफ पंद्रह हजार रुपए का सैलरी टू स्टाफ है और उसके लिए कोई नोट तो नहीं है, नहीं है, तो मिल जानी चाहिए डिडक्शन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, नॉर्मल खर्चा है। सैलरी टू स्टाफ पंद्रह हजार रुपए। आगे बढ़ते हैं, सैलरी टू स्टाफ के बाद लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम दिया है बच्चों, ये एटी सी में मिलेगी डिडक्शन, यहां नहीं मिलेगी तो इसको छोड़ देते हैं, कुछ नहीं करेंगे। गिफ्ट टू सन पांच हजार। आप, आप देख रहे हो मेरा करने का तरीका चेंज हो गया है। जब मैं प्रोफेशन के लिए कर रहा हूं तो मैं ये देख रहा हूं कि किन खर्चों की डिडक्शन मिलनी चाहिए वो माइनस करो। अच्छा, उसमें मैं ये देखता था पहले वाले बिजनेसेस में किन खर्चों की डिडक्शन मिल चुकी है वो एड बैक कर दो, है ना, वो क्योंकि नेट प्रॉफिट उठाता था। अच्छा, गिफ्ट टू सन पांच हजार रुपए, भाई क्या कर रहे हो, गिफ्ट टू सन थोड़ी ना आएगा, तो इसको आगे बढ़ते हैं। फिर ये भी खत्म, ये भी खत्म, ये भी खत्म, ये भी खत्म। इंटरेस्ट ऑन लोन ग्यारह हजार, बड़ा मजा आता है जब एक एक करके पॉइंट हो जाते हैं। इंटरेस्ट ऑन लोन ग्यारह हजार, इंटरेस्ट ऑन लोन आएगा बेटा, interest on loan sir business के लिए लिया होगा, हम मान के चलेंगे। इंटरेस्ट ऑन लोन बिल्कुल आएगा ग्यारह हजार। आगे बढ़ते हैं, परचेज ऑफ मेडिसिन ना, मेडिसिन की परचेजेस दी हैं चालीस हजार रुपए। अगर मुझे मेडिसिन का ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया होता तो, तो ठीक था, बट क्वेश्चन में देखो ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक ऑफ मेडिसिन भी दिया है, तो यहां पर मेरे को मेडिसिन का सोल्ड, जो मेडिसिन एक्चुअली बेची हैं वो मेडिसिन की मुझे कॉस्ट चाहिए होगी, तो मैं लिखूंगा cost of medicine sold, opening plus purchase minus closing. Opening stock आपको दिया हुआ है दस हजार रुपए का, प्लस परचेजेस हैं चालीस हजार रुपए के, तो दस हजार रुपए प्लस चालीस हजार रुपए और माइनस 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 छह हजार रुपए, तो ये हो जाएगा बच्चों फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज।
ठीक है, अ, अब मैं इसको क्लोज कर देता हूं और देखता हूं पेमेंट्स कितनी बन रही हैं। आप लोग प्लीज़ साइमल्टेनियसली कैलकुलेट करना स्टार्ट करो। ये मेरी बी पार्ट हो गया पेमेंट्स। अब मेरी पेमेंट्स कितनी हैं चेक करता हूं। 26,000 प्लस 2 प्लस 13 प्लस 6,500 प्लस 3720 प्लस 3,000 प्लस 15,000 प्लस 11,000 प्लस 44,000, ये हमारे टोटल खर्चे हैं 1,24,220, एक लाख, एक लाख चौबीस हज़ार दो सौ बीस। तो ये हमारी पेमेंट्स आ गए। अब मुझे क्या निकालना है बच्चों, मुझे निकालना होता है income from profession, income from profession, और वो मैं सिंपली कैसे निकाल लूंगा, ए माइनस बी। कार एक्सपेंसेस, एक कार एक्सपेंसेस मिस हो गया था, पंद्रह हजार रुपए का यहां पर दिया हुआ है, पंद्रह हजार रुपए के कार एक्सपेंसेस, और क्वेश्चन में लिखा है one third for the use of car is for personal use, तो टू थर्ड की डिडक्शन मिलेगी, तो पंद्रह हजार का टू थर्ड यहां पर मुझे अलाउ करना है। मैं यहां पे लिख देता हूं, मैं यहां लिखना रह गया, कार एक्सपेंसेस, तो ये आ जाएगा टू थर्ड ऑफ पंद्रह हजार विच इज टेन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा one lakh thirty four thousand two twenty. ठीक है, one thirty four to twenty जब मैं इसमें से माइनस करता हूं तो ये आ रहा है ninety seven thousand seven eighty मेरी प्रोफेशन की इनकम। प्लीज नोट करेंगे बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने बात करवाई है। देखो एक भी चीज़ मिस हो जाए तो आंसर मिस्टेक हो जाती है, तो कोई भी चीज़ मिस ना ही हो तो अच्छा है। तो चीज़ों को देखते रहना, क्योंकि मैंने देखो ऊपर से देखना स्टार्ट किया था, मैंने यहाँ पे टिक नहीं लगाए थे, तो कार एक्सपेंसेस पे टिक नहीं लगाया और मैं सीधा परचेज ऑफ मेडिसिन पे आ गया, तो वो एक दिक्कत वाली बात है। तो आप लोगों ने देखना है, और अगर कोई मिस, चीज़ मिस हो जाती है तो आप लोग जब दोबारा रिकनसाइल करते हो, चीज़ें देख रहे होते हो, तो कोई ना कोई चीज़ अगर मिस हो रही है तो वहाँ पे टिक नहीं लगा हुआ, और टिक नहीं लगा हुआ तो बस वही गलती होगी आपकी, तो प्लीज़ चेक करना। ठीक है बच्चों, तो ये है हमारा प्रोफेशन का क्वेश्चन आप लोगों के सामने। ठीक है, इस तरीके से प्रोफेशन का इनकम निकालना होता है। लास्ट क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूं अब, पॉइंट नंबर लेवल नंबर थ्री का ही मैं ये कहूंगा, लेवल थ्री ही कहूंगा मैं इसको, फोर पे नहीं लेके जाऊंगा, तीन ही लेवल बोलूंगा। ये एक आखिरी लेवल मैं बोलूंगा जिसके अंदर मैं आ, देखो ऐसे क्वेश्चन मैंने देखे हैं कि क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज कर दिया जाता है कि प्रॉपर्टी में बिजनेस भी हो रहा है और प्रॉपर्टी में प्रॉपर्टी किराए पर भी दी हुई है, ये सब चीज़ें। तो ऐसे केस में हमें क्या करना है, तो इसलिए एक क्वेश्चन वो वाला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। सुमित, age 40 years, furnishes the following particulars of his income relevant for the assessment year 2021 और प्रीवियस ईयर 31 मार्च 2020 तक की आपको ये इनकम दी हुई है। Is that clear? आप लोग क्वेश्चन की क्लिक ले लो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 5 की। मैं इसको इस तरीके से यहाँ तक आप फोटो खींच लो पहले पूरे पी एंड एल अकाउंट की और फिर इसके बाद इस वाले पार्ट की। तो अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं। मेरे को इसमें क्वेश्चन में देखो ध्यान से, तो टोटल इनकम निकालनी है मुझे। क्या निकालनी है? टैक्सेबल इनकम। तो टैक्सेबल इनकम मतलब टोटल इनकम, बट क्योंकि टोटल इनकम की बहुत सारी चीजें आपको अभी नहीं आती होंगी तो देखेंगे टोटल इनकम तक हम लोग क्या करते हैं। बट पहले हम लोग PGBP निकालना सीखना है क्योंकि हमारा पर्पस आज PGBP है। Computation of income under the head, sorry total income निकालना था इसमें, तो total income, sorry computation of taxable income निकालना ना, टैक्सेबल ही लिखते हैं, कोई नहीं। कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल इनकम, जो क्वेश्चन बोलेगा वही लिखना भाई, नहीं तो मार्क्स कट जाएंगे। सुमित, किस ईयर के लिए निकालना है बेटा? फॉर द असेसमेंट ईयर 2020-21। सबसे पहले क्या निकालेंगे? PGBP है कि नहीं? पहले तो PGBP निकालना पड़ेगा। तो PGBP निकालने के लिए मैं यहां पे लिखता हूं income under the head PGBP, ठीक है। अब इसके लिए सबसे पहले हमें क्या चाहिए होता है पता है आप लोगों को? Net profit as per P and L account. Net profit as per P and L account आपको दिया है seven lakh ninety eight thousand six hundred, seven lakh ninety eight thousand six hundred. मैं फिर से बोल रहा हूं क्योंकि ये टोटल इनकम का क्वेश्चन है ना, इसलिए मैंने इसको इनर कॉलम में सॉल्व करना स्टार्ट कर दिया है। अब एक एक करके बिल्कुल वैसे ही करना है। सबसे पहले सैलरी टू स्टाफ उठाते हैं बच्चों, plus expenses debited but not allowed.
ऐसे एक्सपेंस जिनको डेबिट कर दिया but they are not allowed. Salary to staff 2,31,000। Salary to staff का जो अमाउंट है इसके बारे में कोई नोट नहीं है, तो हम लोग कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग ये मान के चलेंगे बिजनेस के लिए। आगे बढ़ते हैं। एडवर्टीजमेंट में कोई नोट नहीं है मेरे ख्याल से, अ, नहीं, इस पर भी कोई नोट नहीं है। आगे बढ़ते हैं। Repairs to house property, house property के रिपेयर्स बीस हजार रुपए का खर्चा दिया हुआ है। अब बीस हजार रुपए का जो है खर्चा दिया है हाउस प्रॉपर्टी की रिपेयरिंग का, क्वेश्चन में लिखा है कि Sumit owns a house property erection of which was completed in March 1998. Okay, there are three identical residential units in house. Unit 1, 50% of the carpet area which is let out at a tenant of, uh, let out to a tenant at 20,000 per month, यानी रेंट पे दिया हुआ है। Unit 2, 25% carpet area which is used by Sumit for his own residential purpose, और unit 3, 25% is utilized by him for his business purpose. तो बेसिकली 50, 25, 25 तीन हिस्से में घर बनाया हुआ है और 50% जो हिस्सा है वो किसके लिए है, लेट आउट किया हुआ है, 25% बिजनेस के लिए और 25% घर के लिए। हमें कौन से डिडक्शन मिलनी चाहिए, सिर्फ घर की मिलनी चाहिए, बाकी नहीं मिलनी चाहिए ना। हम PGBP की बात कर रहे हैं तो कितना डिसअलाउ हो जाना चाहिए, 75%। तो बेटा देखो सिंपल सी बात है, आपको रिपेयर्स टू हाउस प्रॉपर्टी बीस हजार रुपए दिया हुआ है, रिपेयर्स टू हाउस प्रॉपर्टी बीस हजार रुपए दिया हुआ है, इस बीस हजार रुपए का 75% डिसअलाउ हो जाएगा, यानी पंद्रह हजार रुपए। Next, municipal tax of house property, ये भी वही थर्टी थाउजेंड का म्युनिसिपल टैक्स दिया, बट अगेन म्युनिसिपल टैक्स जो है वो कितना अमाउंट दिया है, थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड का seventy five percent, seventy five percent add back हो जाएगा, यानी बाईस पांच सौ को मैं एड बैक कर दूंगा। आगे फायर इंश्योरेंस, फायर इंश्योरेंस कितनी दी है हाउस प्रॉपर्टी की, सोलह हजार। ओके, इसमें भी वही, क्योंकि जो भी कॉमन खर्चे हैं सेक्शन 38 के हिसाब से हम लोगों ने पढ़ा था, फायर इंश्योरेंस जो भी कॉमन खर्चे हैं हाउस प्रॉपर्टी के वो सब सेग्रीगेट होंगे बच्चों, और 75% एड बैक कर देंगे, सोलह हजार रुपए का 75% एड बैक कर देंगे, which will be equal to 12,000, ये एड बैक कर देंगे। ऑफिस के खर्चे अलाउ हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Life insurance premium own life policy allow नहीं होगी, है ना। लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी तो अपनी है, तो एटी सी में मिलेगी डिडक्शन, यहां से हटानी है, यहां से हटानी है, कितने रुपए की, तीन हजार रुपए यहां से हटा देते हैं, तो इसमें मैंने एड बैक कर दिया life insurance policy. Depreciation on house property 60,000। अब अगर मैं डेप्रिसिएशन ऑन हाउस प्रॉपर्टी की बात करूं तो देखो सिर्फ और सिर्फ 25% अलाउ होना चाहिए, तो 60,000 का सिर्फ और सिर्फ 75% डिसअलाउ, 75%, 25% अलाउ होगा, 75% डिसअलाउ हो जाएगा, यानी 45,000।
आगे आ जाओ, हाउस प्रॉपर्टी हो गया, बिजनेस एसेट्स पर डेप्रिसिएशन मिल जाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, तो ये हो गया, ये, ये हो गया है, ये हो गया है, ये हो गया है। वेल्थ टैक्स, वेल्थ टैक्स की डिडक्शन नहीं मिलती है, तो वेल्थ टैक्स को हम लोग एड बैक कर देते हैं बच्चों। कितना है वेल्थ टैक्स? वेल्थ टैक्स दिया है छह हजार रुपए। पेटेंट राइट्स 35,000 की पी एंड एल अकाउंट में डाला हुआ है डेबिट साइड पर। आप ध्यान से क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, लिखा है half of 70,000 being cost of such right, यानी पेटेंट राइट का आधा उन्होंने पी एंड एल में डाल दिया है, आधा नहीं डाला, वो अकाउंट्स के हिसाब से किया है, आपके हिसाब से क्या है। डेप सर कितना? 25%। तो सर अप्रैल 6 2019 को खरीदा था, 180 डेज से ज्यादा है, पूरा डेप्रिसिएशन मिलना चाहिए। तो जो इन्होंने किया है मैं उसको हटा देता हूं। इन्होंने तो पेटेंट राइट्स को यहां पे डाल दिया है, बट यहां पे patent rights, expenditure on patent right को मैं एड बैक कर देता हूं। जो इन्होंने 35,000 डाला है नहीं आएगा, सिर्फ डेप्रिसिएशन आएगा। Expenses to be debited, depreciation on patent right 70,000। भाई कॉस्ट तो 70 है, 35 नहीं है। 70,000 का 25% तो वही आएगा 17,500 आ गया। आगे बढ़ते हैं, ये खत्म, वेल्थ टैक्स खत्म। इनकम टैक्स पेनल्टी, भाई penal penalty not allowed, income tax penalty not allowed, penal penalty की डिडक्शन नहीं मिलती, कानून तोड़ने की डिडक्शन नहीं मिलती। Next, interest on capital borrowed for business, business के लिए इंटरेस्ट ऑन लोन मिल जानी चाहिए। Interest for reconstruction of house, अब यहाँ रिकंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस, हाउस में वही तीन हिस्से हैं, तो 25% की मिल जानी चाहिए सर, 75% की नहीं मिलनी चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है बच्चों। तो मैं interest on loan for house यानी 50,000 का 75% डिसअलाउ कर दूंगा, विच इज 37,500। इसके अलावा नेक्स्ट इज इन्वेस्टमेंट के लिए आपने लोन लिया है उसका इंटरेस्ट, अब ये जाएगा बच्चों अदर सोर्सेज में एडजस्ट होगा, जो शेयर्स पर अगर मैं कोई कोई इनकम हो रही है तो ये देखो डिविडेंड मिल रहा है ना, तो इस डिविडेंड इनकम में से माइनस हो जाएगा। सेक्शन नंबर 57, ठीक है, वो 57, 50, अ, जो अदर सोर्सेज वाला होता है 57 होता है, उसमें से माइनस हो जाएगा 2000 रुपये, बिल्कुल वैसे ही करेंगे। तो इसको, इसको भी यहाँ पे एड बैक करना पड़ेगा, यहाँ पे ये नहीं आएगा, interest on loan for investment ये यहाँ नहीं आएगा।
तो देखो मैंने क्या किया, बिजनेस वाला कुछ नहीं किया, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस में 75% एड बैक कर दिया, इन्वेस्टमेंट इन शेयर्स वाला मतलब ही नहीं बनता, ये तो अदर सोर्सेज का पार्ट है, ये यहां से हट जाएगा। Rent paid to Sumit, Sumit कौन है भाई? सुमित ही तो है ये, अपने आप को रेंट दे रहा है, नोशनल रेंट। नोशनल रेंट की कोई डिडक्शन नहीं मिलती भाई। ये हम लोग कोई, कोई, अ, अ, मैनेजमेंट अकाउंटिंग थोड़ी ना कर रहे हैं सर, नोशनल नहीं बेटा, नोशनल रेंट की कोई डिडक्शन नहीं मिलती। इस 1 लाख रुपए का जो रेंट है इसकी डिडक्शन नहीं मिलेगी, तो आप लोग क्या करो, इसको एड बैक कर दो, ये तो आप ही का घर है, इसको पूरे के पूरे को एड बैक कर दो 1 लाख रुपए। समझ में आ गई बात? जैसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की नहीं मिलती बेटा, रेंट अपने आप को दे रहा है वो भी क्यों मिलेगी। नेक्स्ट क्रेडिट साइड पे आ जाते हैं बच्चों। क्रेडिट साइड पे जब मैं देखता हूं तो क्रेडिट साइड पे मुझे क्या क्या दिया हुआ है। रेंट ऑफ हाउस प्रॉपर्टी 2,40,000। अब ये रेंट ऑफ हाउस प्रॉपर्टी यहां क्यों आएगा, ये तो हाउस प्रॉपर्टी वाले टॉपिक में जाएगा। तो incomes credited but they are not taxable, rent from house property यहां नहीं आएगा। कितना अमाउंट है rent from house property? Rent from house property है 2,40,000, यहां नहीं आएगा, ठीक है जी। इसके बाद डिविडेंड फ्रॉम फॉरेन कंपनी कहां जाएगा? अदर सोर्सेज में। रेंट फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी जाएगा हाउस प्रॉपर्टी में, और डिविडेंड कहां जाएगा? अदर सोर्सेज में। कितना है? 12,500, 12,500। ना profit on sale of import licence, बच्चों याद है आप लोगों को, हम लोगों ने पढ़ा हुआ एक्सपोर्ट इंसेंटिव सेक्शन 28 में, PGBP के सेक्शन 28 में एक्सपोर्ट इंसेंटिव पढ़ा था, उसमें 3 पॉइंट होते थे, ड्यूटी ड्रॉबैक, कैश असिस्टेंस और profit on sale of import licence. Sir this will be taxable under the head PGBP only, ये कहीं और हेड में नहीं जाएगी। Is that clear? तो बिल्कुल ठीक जगह पे डाला हुआ है, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। That's it. तो मेरे पास ये इंफॉर्मेशन दी हुई थी, मैंने उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर अब मैं सॉल्व कर दिया है मैंने PGBP। मैं अब ये माइनस करने वाला हूं, चेक करते हैं PGBP इनकम कितनी आ रही है। आप लोग भी चेक करो, मैं भी करता हूं फटाफट। Income under the head PGBP 798,600 plus 15,000 plus 22,500 plus 12,000 plus 3 plus 45 plus 6 plus 35 plus 1000 plus 37,500 plus 2,000 plus 1 lakh.
इसके बाद माइनस करना है seventeen five hundred minus two forty minus twelve thousand five hundred. तो बच्चों आठ लाख सात हज़ार छः सौ ये मेरी आ गई है PGBP इनकम, आठ लाख सात हज़ार, आठ लाख सात हज़ार छः सौ ये मेरी PGBP इनकम आ गई बच्चों। मैं इसको यहाँ लिख दूंगा eight lakh seven thousand six hundred. अब क्या करना है, इस PGBP के इनकम के अंदर मुझे अगर टोटल इनकम निकालनी है, सर पूरा बताओ ना, पूरा बताओ, पूरा बताता हूं बेटा। इसके अंदर टोटल इनकम निकालनी है तो मुझे क्या ऐड करनी है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, है ना, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अब हाउस प्रॉपर्टी की जब हम बात करते हैं तो 25% तो बिजनेस में हो गया, पचास पच्चीस, पचास परसेंट लेट आउट है, 25% सेल्फ ऑक्यूपाइड है, समझ रहे हो? वैसे आप लोग वर्किंग नोट में ही बनाना, बट मैं यहां पर ही बना रहा हूं, मेरे पास जगह नहीं है। मैं 50% सेल्फ ऑक्यूपाइड, 25% लेट आउट को यहां बना रहा हूं। बिजनेस वाला तो बिजनेस में चला गया, ये सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गया और ये लेट आउट हो गया। ग्रॉस एनुअल वैल्यू लिख लेते हैं जो, अच्छा sorry sorry sorry, let out है, अ, उल्टा हो गया, ये लेट आउट है, ये लेट आउट है और ये सेल्फ ऑक्यूपाइड, ठीक है। अब 50% जो लेट आउट है उसके लिए आपका रेंट कितना आ रहा था, 2,40,000, तो वो तो हो गया मेरा जीएवी। इधर तो कोई रेंट नहीं होगा, ठीक है सर। म्युनिसिपल टैक्सेस बेटा आप लोग तो जानते ही हो, एक प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड, भाई दो भी हो जाए आज के टाइम पे, दो भी सेल्फ ऑक्यूपाइड हो जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं। हाँ तीन सेल्फ ऑक्यूपाइड हो, तीन सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो कोई दो ही सेल्फ ऑक्यूपाइड ले सकते हैं, बाकी deem to be let out होता है, याद आ रहा होगा। अभी तो यहां पर एक ही का केस है। म्युनिसिपल टैक्सेस, म्युनिसिपल टैक्सेस यहां पर कुछ दिए हुए हैं? हाँ जी सर, म्युनिसिपल टैक्सेस दिए हुए थे ना। Municipal taxes of house property दिए थे 30,000, तो 30,000 का जो म्युनिसिपल टैक्सेस है, अच्छा वैसे भी, अ, जो मैं ये बीच में पॉइंट बोल गया, हाउस प्रॉपर्टी तो एक ही है यहाँ पर, वहाँ पे वो तो दो दो तीन तीन वाला अलग टॉपिक होता है, यह तो एक ही हाउस प्रॉपर्टी है, उसी के टुकड़े किए हुए हैं। म्युनिसिपल टैक्सेस है 30,000 का, ठीक है सर, 30,000 का है, बट वो तो 30,000 पूरी प्रॉपर्टी का होगा, तो 15,000 रुपये यहाँ पे अलाउ हो जाएगा, और यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है। एनुअल वैल्यू आ जाएगा यहाँ पे 2,25,000 रुपये, ये आ जाएगी निल, माइनस कर देंगे standard deduction at the rate of 30%, section 24A, 2,25,000 का 30% जब आप करोगे, दो पच्चीस का 30% जब आप करोगे तो ये आ रहा है 67,500।
और ये तो नील ही आएगा बच्चों, माइनस कर देंगे इंटरेस्ट ऑन लोन। अब इंटरेस्ट ऑन लोन की अगर मैं बात करूं तो interest on loan, interest on loan ये दिया है, इंटरेस्ट ऑन लोन आपको दिया है फॉर रिकंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस पचास हजार, तो पचास हजार का पचास परसेंट यानी पच्चीस हजार रुपए तो यहीं आ जाएगा। बारह पांच सौ मैं PGBP में डाल ही चुका हूं, बारह पांच सौ यहां आएगा सेल्फ ऑक्यूपाइड में, थर्टी थाउजेंड तक तो अलाउड होता ना, याद है, सेल्फ ऑक्यूपाइड में भी थर्टी थाउजेंड तक तो अलाउड हो जाए। तो मेरा हाउस प्रॉपर्टी का सेल्फ ऑक्यूपाइड का बारह पांच सौ नेगेटिव इनकम आ रही है और मेरी लेट आउट प्रॉपर्टी की इनकम आ रही है तो पच्चीस minus sixty seven five hundred minus twenty five thousand is equal to one thirty two five hundred, one thirty two five hundred total हो जाएगा ये one lakh twenty thousand, one lakh twenty thousand मेरी लेट आउट प्रॉपर्टी हो गई। इज दैट क्लियर बच्चों? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड मेरी लेट आउट प्रॉपर्टी हो गई, मेरी लेट आउट इनकम हो गई, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम। इसके अलावा मैं ऐड करूंगा plus income from other sources, income from other sources, income from other sources कितना है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस कितना है, डिविडेंड फ्रॉम फॉरेन कंपनी दिया हुआ है, बस यही है बारह पांच सौ, बट उसमें से दो हजार रुपए का सेक्शन फिफ्टी सेवन की डिडक्शन मिल जाएगी बच्चों, तो ये बारह पांच सौ माइनस दो हजार कितना आएगा, डिविडेंड फ्रॉम फॉरेन कंपनी बारह पांच सौ माइनस एक्सपेंसेस दो हजार, इसकी डिडक्शन मिल जाएगी सेक्शन फिफ्टी सेवन में, तो ये मिल जाएगी दस पांच सौ, मेरी इनकम हो जाएगी अदर सोर्सेज की डिविडेंड की दस पांच सौ। इसके अलावा कोई इनकम है? अरे हाँ, इसके अलावा भी मुझे कोई और इनकम भी दी हुई है, ये लास्ट लाइन में दिया देखो, ड्यूरिंग प्रीवियस ईयर नाइनटीन ट्वेंटी, देखो अगर मैंने पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया, प्रीवियस ईयर नाइनटीन ट्वेंटी Sumit has receive a cheque of two seventy nine five hundred, cheque से पैसा मिला है पचास हजार से ज्यादा है, नॉन रेजिडेंट फ्रेंड से मिला है, टैक्सेबल हो जाएगा बच्चों, पचास हजार से ज्यादा है अदर सोर्सेज में, gift from non resident friend कितना रुपए, two lakh seventy nine thousand five hundred. लो जी मैं क्लोज करने जा रहा हूं, अब काफी लंबा फॉर्मेट हो गया, मैं अब इसको क्लोज करने जा रहा हूं, ये हो गया है क्लोज, ये मेरा आ जाएगा अब ग्रॉस टोटल इनकम जीटीआई। मेरी ग्रॉस टोटल इनकम कितनी आ रही है, सब लोग करेंगे कैलकुलेट।
Eight lakh seven thousand six hundred plus, अच्छा हाउस प्रॉपर्टी की इनकम मैंने बाहर नहीं लिखी, बाहर लिख देता हूँ। हाउस प्रॉपर्टी की इनकम आ रही है one lakh twenty thousand plus one lakh twenty thousand plus ten thousand five hundred और plus two seventy nine five hundred, ये आ रहा है twelve lakh seventeen thousand six hundred, twelve lakh seventeen thousand six hundred. ये मेरी जीटीआई आ गई बच्चों। इस जीटीआई के बाद मैं माइनस करूंगा deduction under section eighty C to eighty U, और मेरी eighty C to eighty U वाली डिडक्शन में सिर्फ एक ही मेरे को दिया हुआ है और वो है लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, ये वाला एट्टी सी तीन हजार रुपए। That's it, तीन हजार रुपए की मैं डिडक्शन क्लेम करूंगा और मेरा काम खत्म। सेक्शन एट्टी सी लाइफ इंश्योरेंस तीन हजार। मेरी टैक्सेबल इनकम आ गई बच्चों twelve lakh fourteen thousand six hundred taxable income. तो ये है मेरा answer twelve lakh fourteen thousand six hundred. Please clicks ले लेंगे फटाफट। ये हमारा PGBP, उसके बाद टैक्सेबल इनकम हम लोगों ने निकाल लिया है, ठीक है जी। तो ये है हमारे पांच लेवल ऑफ क्वेश्चंस। आप लोग क्या करो, अपने स्टडी मटेरियल को करो। स्टडी मटेरियल के में मुझे नहीं लगता कि इससे भी कोई टफ होगा कोई टॉपिक जो मैंने क्वेश्चन करा दिए हैं। इसके अलावा पिछले एग्जाम वाले क्वेश्चन जरूर ट्राई करा करो बेटा। आपके पास इसके अलावा एक कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम का टॉपिक होता है बच्चों, कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, वो जरूर करना चाहिए सबको। टोटल इनकम को कैसे कंप्यूट करना है उसको जरूर करना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो आप लोग टोटल इनकम का जब क्वेश्चन कर लोगे ना, उसमें सब चीजें होंगी, एग्जेम्पशन, डिडक्शन वगैरह सब चीजें। वो चैप्टर को जरूर अच्छे से पढ़ना है, वो जरूर क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि उसके किए बिना आपका कंप्लीट नहीं होता। जो पहला या दूसरा क्वेश्चन होता है आप लोगों के, शुरुआत तो एमसीक्यूज से होगी, एमसीक्यूज के बाद आपका जो बाद का क्वेश्चन आएगा वो पहला क्वेश्चन यही आने वाला है, ऐसा ही आने वाला है। समझ में आ गया बच्चों? Thank you. इतना ही है आज के लिए। और कोई रिक्वेस्ट आप लोग चाहते होगे कि सर इस टॉपिक पे बना दो, इस टॉपिक पे बना दो, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हैं कैसी लगी ये वीडियो, उसके बारे में भी ज़रूर लिखें। मुझे इंकरेजमेंट मिलेगी, मोटिवेशन मिलेगी, तभी मैं आगे बनाऊंगा, नहीं तो मैंने बनाना बंद कर देना है, ठीक है जी। तो प्लीज़ आप लोगों को अगर अच्छा लगता है तो मेरे बारे में ज़रूर लिखें कि कैसे क्लासेस लग रही हैं और ये कैसा मैंने आपको समझाया, ठीक है बच्चों। Thank you, bye bye.